Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 12 political science का chapter two contemporary centres of power. ठीक है, ये जो चैप्टर है गाइस, हो सकता है अगर आपके पास पुरानी एडिशन की बुक हो तो उसमें ये चैप्टर फोर पे आ रहा हो alternative centres of power में, बट अब हमारी जो बुक है ना वो रीप्रिंट हो गई है, 2023-24 का जो है नया एडिशन आ गया है। तो नए एडिशन में अब हमारा ये चैप्टर टू बन गया है और इसका नाम हो गया है अब क्या, Contemporary centres of power. अंदर चैप्टर की बिल्कुल सेम है, तो अगर पुरानी बुक से भी पढ़े तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। और अगर आप मेरे चैनल से वीडियो देख रहे हो तो एनसीईआरटी को जो बाद में देखना, मैं जो पढ़ा रही हूँ आप उसको जो है अच्छे से पढ़ लो, पूरा चैप्टर आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपको लेटेस्ट एडिशन की बुक चेक करनी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेस्ट कर दूंगी, पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, वहां से आपको हेल्प मिल जाएगी। पुरानी बुक है तो कोई दिक्कत की बात नहीं कि टेंशन लो कि मेरी बुक में ये चैप्टर नहीं है। ये वही चैप्टर है जो आपकी बुक में शायद नंबर फोर पे हो, ये अब चैप्टर टू बन गया, नाम है इसका Contemporary centres of power और बहुत आसान सा चैप्टर है, बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले चैप्टर के नाम को समझते हैं हम, जैसे हम हमेशा करते हैं कि भाई चैप्टर पढ़ने से पहले उसका नाम समझना चाहिए। इस चैप्टर का नाम है contemporary centres of power. Contemporary मतलब होता है आज के समय पे, ठीक है, जो प्रेजेंट जमाना चल रहा है उसकी। centers of power मतलब कि हम अलग अलग पावरफुल कंट्रियों के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि जो हमारा पहला चैप्टर था जिसका नाम था the end of bipolarity, guys उसमें हमने एक ऐसी सिचुएशन पढ़ी थी कि भाई वर्ल्ड वॉर टू के बाद क्या हुआ था, वर्ल्ड वॉर टू के बाद कोल्ड वॉर एरा चल गया था, जिसमें हो गई थी बाइपोलैरिटी की सिचुएशन, और बाइपोलैरिटी में दो सुपर पावर थी, एक यूएसएसआर और एक यूएसए। ठीक है, फिर हमें पता चला कि बाइपोलैरिटी खत्म हो जाती है और पूरी दुनिया में बस एक सुपर पावर बच जाती है जो बन गई थी हमारी ये यूएसए। तो हमारे दुनिया में ना बहुत समय ऐसा चला था जब ना अमेरिका एक ही सुपर पावर बच गई थी, सोवियत यूनियन या रशिया यूएसएसआर तो खत्म हो चुका था, तो अमेरिका ना बहुत पावरफुल माना गया। तो अपनी इतनी जो है अमेरिका अपनी डोमिनेंस दिखाता था हर जगह पे। अमेरिका जो है बहुत ही ऐसे ना जैसे वो मोहल्ले के दो डॉन थे, ठीक है भैया, एक डॉन निकल गया तो भाई एक डॉन बचा तो वो अपनी दादागिरी ज़्यादा दिखाएगा ना, ऐसा कुछ हमारे वर्ल्ड में सिचुएशन चली थी बहुत समय तक 1991 के बाद से, यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेट होने के बाद से। ठीक है, बट अब धीरे धीरे फिर ज़माना बदलता है, तो जैसे जैसे ज़माना बदलना शुरू होता है तो नई नई और कंट्रीज आती हैं जिसको हम कह सकते हैं एक मल्टीपोलर वर्ल्ड। मल्टीपोलर वर्ल्ड का भी मैंने आपको मीनिंग बताया था, political science के स्टूडेंट हो इनका मतलब आपको पता होना चाहिए। मल्टीपोलर वर्ल्ड मतलब कि हमारे दुनिया में बाइपोलैरिटी ना हो कि दो सुपर पावर है, या यूनिपोलैरिटी ना हो कि बस एक सुपर पावर है। मल्टीपोलर वर्ल्ड में बहुत सारी कंट्रीज होती हैं जो पावरफुल होती हैं। तो Contemporary centres of power में आप एक मल्टीपोलर वर्ल्ड के बारे में ही पढ़ोगे कि आज के ज़माने में कौन कौन सी ऐसी कंट्रीज है जो बहुत ताकतवर है। सिर्फ अमेरिका ही ताकतवर नहीं है, और भी बहुत सारी कंट्रीज है जो बहुत ताकतवर है, उनके बारे में आप जानोगे। सबसे पहले आप जानोगे इसके बारे में ईयू। अब आप कहोगे ये कौन सी कंट्री है भाई, ईयू हमने तो कभी नहीं सुनी। हाँ तो गाइस ये कंट्री नहीं है, ये ग्रुप ऑफ कंट्रीज है। कभी कभी कोई कंट्री सोचती है कि भाई हम अकेले तो अमेरिका का जो है सामना नहीं कर सकते, हम अकेले तो बहुत ताकतवर नहीं हो सकते, तो क्यों ना यूनिटी में चलते हैं।
ऐसा ही ईयू, ईयू की फुल फॉर्म है यूरोपियन यूनियन। यूरोप की बहुत सारी कंट्रीज़ ने मिलके करा था, उन्होंने अपना एक ग्रुप बना लिया और कहा कि हम सब इकट्ठे हैं, हम सब एक हैं, ठीक है। अपना ये ग्रुप बनाया और कहा कि भाई हम जो है एक साथ एक अपने एक दूसरे को, इन्होंने अपनी पॉलिसी बनाई और इन्होंने ईयू फॉर्म करा, यूरोपियन यूनियन।
ऐसे की हेल्प
तो अमेरिका को टक्कर देने के लिए और दुनिया में एक और पावरफुल हमारे पास क्या आया, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम था ईयू, ठीक है। तो इस चैप्टर में आप क्या पढ़ोगे, अलग-अलग पावरफुल पावरफुल कंट्रीज के बारे में ही नहीं, पावरफुल पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन या ग्रुप के बारे में भी जिनमें अलग-अलग कंट्री हिस्सा थी, ठीक है। दूसरा एक बहुत पावरफुल ग्रुप के बारे में आप यहाँ पढ़ोगे जिसका नाम है एसियान, जिसमें जो है साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज आती है, जहाँ वो है ना, जहाँ पे थाईलैंड है, वो वो वाला जो एरिया है हमारा, जहाँ पे थाईलैंड है, फिलीपींस है, ये वाला एरिया, ठीक है। और तीसरा आप पढ़ोगे चाइना के बारे में, क्योंकि भैया चाइना भी बहुत ताकतवर देश है आज के ज़माने में, ठीक है। तो ये चैप्टर का नाम है Contemporary centres of power, यानी कि कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में कौन सी बहुत पावरफुल कंट्रीज है और कौन कौन सी पावरफुल कंट्रीज है, जैसे कि बुक में हमें बता रखा है जापान। जापान भी बहुत ज़्यादा एक पावरफुल कंट्री है, इकोनॉमी वाइज देखो या इनकी टेक्नोलॉजी वाइज देखो। फिर आप साउथ कोरिया के बारे में भी पढ़ोगे, साउथ कोरिया भी एक राइजिंग सेंटर ऑफ पावर है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो रही है कंट्री, के पॉप के ड्रामा नहीं, वैसे भी जो है ये कंट्री काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो रही है इकोनॉमिकली भी, और ये अच्छे तरीके से अपना डेवलपमेंट करे। Even India is also a new centre of power, Russia भी न्यू सेंटर ऑफ पावर है। बट अभी आज की वीडियो में हम अपनी पूरी एनसीईआरटी पढ़ेंगे। एनसीईआरटी में हमें कितने न्यू सेंटर ऑफ पावर बताया, नई पावरफुल कंट्री। कोई पेचीदा मत करो इस चैप्टर को। इस चैप्टर में क्या पढ़ना है भाई, नई पावरफुल कंट्रियां कौन कौन सी है। पहला एक कंट्री नहीं है, ग्रुप ऑफ कंट्रीज है ईयू। दूसरा भी कंट्री नहीं है, ग्रुप ऑफ कंट्रीज है एशियन। तीसरा China, fourth Japan, fifth South Korea. बस चलो शुरू करते हैं अपने चैप्टर को। सबसे पहले पढ़ेंगे हम यूरोपियन यूनियन के बारे में, ईयू के बारे में, और ईयू आखिर में बना कैसे था। एक बार ये वीडियो को पॉज करके ये यूरोपियन यूनियन के आज के समय के सारे मेंबर्स पढ़ लो। ये सब कंट्रीज आज के समय पे ईयू की मेंबर है, ठीक है। ये सब कंट्रीज यूरोपियन यूनियन की मेंबर है। और आज से चार पाँच साल पहले तक ब्रिटेन जो है, जिसने हमारे ऊपर आके कॉलोनियल रूल करा था, वो भी ईयू का मेंबर था, अब नहीं है। ब्री एग्जिट बोला जाता है उसको, ब्रिटेन ने ईयू को लीव कर दिया था। ये आपकी जनरल नॉलेज के लिए क्वेश्चन, अगर पता है ब्रिटेन ने ईयू को कब छोड़ा था तो बता देना। आप समझते हैं हम ये ईयू है क्या, और आखिर में ये यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज जो हैं, जिसमें जर्मनी भी आ रहा है, फ्रांस भी आ रहा है, इन्होंने ईयू बनाया क्यों, क्यों इन्होंने अपना एक ग्रुप बनाया, ये जानेंगे।
तो बताती हूँ
क्यों इन्होंने ईयू क्यों बनाया था। तो आपको याद होगा कि 1945 में ना वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया था, वर्ल्ड वॉर टू। तो वर्ल्ड वॉर टू में ना यूरोप, यूरोप कॉन्टिनेंट दे तो देखा ही होगा आपने, यूरोप कॉन्टिनेंट की बहुत सारी कंट्रियाँ थी। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊँ तो वर्ल्ड वॉर टू में एक एक्सिस पावर थी और एक अलाइड फोर्सेस थी, ठीक है। अलाइड फोर्सेस में था ब्रिटेन, फ्रांस, यूएसए और यूएसएसआर, ठीक है। और यहाँ एक्सिस पावर में था इटली, जर्मनी, जापान। अब इनमें से अगर आप देखोगे तो ब्रिटेन भी यूरोप में था, ठीक है, फ्रांस भी यूरोप में था, इटली भी यूरोप में था, अभी भी है मतलब, और जर्मनी भी। ये चारों कंट्री कहाँ पे है? वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे ये आपस में दुश्मन थी और चारों यूरोप में है। अब इन्होंने इतना भयंकर वॉर करा, उसका इनकी इकोनॉमी पे बहुत असर पड़ा। अगर कोई वॉर होता है तो कहते हैं कंट्रीज़ की इकोनॉमी दस दस साल पीछे चली जाती है, और उन्होंने तो वर्ल्ड वॉर करा था। तो ये यूरोप कॉन्टिनेंट में वर्ल्ड वॉर टू के बाद बहुत ज़्यादा इफेक्ट आया, इनकी इकोनॉमी बहुत गिर गई, लोग बहुत गरीब हो गए, रोटी खाने तक के पैसे नहीं थे, महंगाई बढ़ गई। पता है ब्रेड व्रेड खरीदने के लिए भी ऐसे डब्बे भर के, अटैचियाँ भर भर के पैसे ले जाने पड़ते थे, इतनी महंगाई इनके यहाँ, पैसे की मतलब वैल्यू बिल्कुल ख़त्म हो गई थी, ऐसी हालत इनकी हो गई थी। तो इन्होंने क्या करा, सोचा कि भाई अब हम अपनी ये पुरानी दुश्मनी छोड़ते हैं, एक दूसरे के दोस्त बनते हैं, एक दूसरे की मदद करेंगे, क्योंकि हमें खुद को बढ़ाना है, ठीक है। तो इसलिए इन्होंने ईयू बनाई थी, ठीक है। तो यही यही लिखा है। तो आप पढ़ते हैं अपनी बुक के हिसाब से। तो यही चीज़ आपको बुक में बता रखी है कि 1945 के बाद, वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूरोप की जो ये कंट्रीज़ थी इनकी इकोनॉमी बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी, डिस्ट्रक्शन हो चुकी थी। अब इनको फैसला लेना था कि अब ये अपना इकोनॉमी, अपने स्ट्रक्चर को कैसे संभालेंगे, आपसी दुश्मनी भूल के नए तरीके से अपनी कंट्रीज़ को बढ़ावा कैसे देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो इनकी कंट्रीज़ की इकोनॉमी और इनका इंटीग्रेशन ये संभली थी 1945 के बाद कोल्ड वॉर की वजह से। कोल्ड वॉर से ये काफ़ी संभल पाई थी। क्यों संभल पाई थी? क्योंकि कोल्ड वॉर में क्या हुआ था, यूएसए ने अपना अलायंस बना लिया था और यूएसएसआर ने अपना, तो बहुत सारी वेस्ट यूरोप की कंट्री यूएसए की तरफ चली गई थी, ईस्ट यूरोप की यूएसएसआर के चेले बन गई थी। अब चेले बनना, गैंग में जाना, उनका मेंबर बन जाने का मतलब ये था कि जब ये यूएसए के साथ कुछ कंट्री रहेगी तो यूएसए इनकी फाइनेंशियली मदद करेगा, जो यूएसएसआर के पास गई है तो यूएसएसआर की तो सुपर पावर थे ना, तो ये उनकी मदद करते थे, तो इनको काफ़ी हेल्प मिली उससे। दूसरा, अमेरिका इन कंट्रीज़ की डायरेक्टली मदद करने आता है। अमेरिका का यही है, पहले मुसीबत में डालता है फिर मुसीबत से बाहर निकालने आता है। तो अमेरिका फाइनेंशियली मदद करता है यूरोप की कंट्रीज़ की बाय गिविंग देम लोन, और इस चीज़ को ही कहा जाता है मार्शल प्लान। तो उनकी इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए अमेरिका उन्हें लोन देता है ऑलमोस्ट थर्टीन बिलियन डॉलर्स, और पता नहीं आप एग्जैक्ट अमाउंट चेक कर सकते हो नेट पे कितनी है, का लोन देता है अमेरिका इन कंट्रीज़ को, और कहता है तुम मुझे बाद में चुका देना, अभी तुम अपनी इकोनॉमी संभाल लो। और यूएसए अपना नेटो भी बनाता है, वही इनके गैंग का नाम नेटो था यूएसए के, जैसे यूएसएसआर के वॉर्सो था, तो नेटो के भी मेंबर जब इनकी कुछ कंट्रीज़ बन जाती है तो इनको मदद मिलती है अपनी इकोनॉमी को, अपने स्ट्रक्चर को संभालने की, ठीक है। तो इस तरीके से तो ये अपना थोड़ा संभाला संभलती हैं। ये वर्ल्ड वॉर टू के बाद तो बिल्कुल इकोनॉमी गिर गई थी इनकी। फिर ये धीरे धीरे कोशिश करती हैं कि भाई हम अपनी दुश्मनी भुला के अपना एक यूनियन बनाएंगे जिसको हम बोलेंगे यूरोपियन यूनियन। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो ये करंट मेंबर्स है यूरोपियन यूनियन के, ठीक है। फिर से देख लो एक बार, पहले भी दिखाया था, ये सब यूरोपियन यूनियन के मेंबर्स हैं। स्टार्टिंग में इनमें ब्रिटेन भी यूरोपियन यूनियन का मेंबर था। तो ये सब कंट्रीज़ ने अपनी यूरोपियन यूनियन बनाई, बट ऐसा नहीं था कि पहले दिन जाके ही कहा भैया एक यूरोपियन यूनियन बनाते हैं, धीरे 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 step by step European Union बनती है। तो यूरोपियन यूनियन बनने का फॉर्मेशन का पूरा एक टेबल बनता है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कैसे यूरोपियन यूनियन बनी थी। तो फर्स्ट स्टेप इनके बनने का था वो था ओ ई ई सी।
यानी कि मार्शल प्लान के अंडर में। मार्शल प्लान क्या था, जब अमेरिका ने इन्हें लोन दिया, अब जब अमेरिका ने इन सब कंट्रीज़ को लोन दिया था तो इनकी जिम्मेवारी थी कि ये मिलके उस लोन को चुकाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले अंडर the Marshall plan ये अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं यूरोपियन इकोनॉमिक कॉपरेशन की, कि इकोनॉमी में एक दूसरे को कॉपरेट करेंगे इकोनॉमिकली, और ये बनती है 1948 में। तो 1948 में सबसे पहले ये ओ ई ई सी बनाते हैं, तो यहाँ पे आप लिख लो ये बन रहा है यूरोपियन यूनियन, ओ ई ई सी बन जाती है 1948 में। फिर ये जो ओ ई ई सी थी ये क्या था, ये एक प्लेटफॉर्म इन्हें प्रोवाइड करा था कि वहाँ बैठ के ये ट्रेड और इकोनॉमिक इश्यूज पे बातचीत करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये काउंसिल ऑफ यूरोप बनाते हैं 1949 में, तो यहाँ लिख लो काउंसिल ऑफ यूरोप बन जाता है 1949 में। और काउंसिल ऑफ यूरोप ये इनका पॉलिटिकल कॉपरेशन की तरफ एक स्प्रेड एक कदम था कि अब एक दूसरे को पॉलिटिकली भी हम एक दूसरे की मदद करेंगे, अपनी एक कॉमन पॉलिसीज़ बनाएंगे पॉलिटिकली, जिस तरीके से हम अपनी कंट्रीज़ को चलाएंगे और एक दूसरे की हेल्प करेंगे, ठीक है। Then finally ये 1957 में एक और इकोनॉमिक एक दूसरे को इकोनॉमिकली सपोर्ट करने के लिए ये एक और एक अपनी कम्युनिटी बनाते हैं इकोनॉमिक इंटीग्रेशन करने के लिए। क्या है उसका नाम, यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी। तो इसको क्या बोलेंगे हम, यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी। और ये कब बनती है, 1957 में। तो ये धीरे धीरे चल रहे थे, फ्रेंडशिप को धीरे धीरे बढ़ा रहे थे, ठीक है। अब ये जो है यूरोपियन पार्लियामेंट भी बना लेते हैं फिर अपनी यूरोपियन पार्लियामेंट। अब आप सोचो, पता है ये क्या करने हैं बेसिकली, ये अब यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी का मतलब क्या हुआ कि भाई ये अपने मार्केट्स को ज्वाइन कर रहे थे कि हमारे जितने भी देश हैं हम सब, हमारा जो मार्केट होगा, हमारे यहाँ जो ट्रेड होगा, उस पर हम एक दूसरे से कब टैक्सेस नहीं लेंगे, फ्री मूवमेंट करेंगे गुड्स की, ठीक है, कैपिटल की फ्री मूवमेंट हो जाए। इस तरीके से एक दूसरे को हेल्प कर रहे थे कि हम सब इकोनॉमी अपनी मिल के बढ़ा पाए, आपस में एक दूसरे से टैक्स नहीं लेते रहेंगे हम लोग, हम आपस में एक दूसरे से टैक्स नहीं लेंगे, कि इंटरनेशनल अपने लिए मार्केट बनाते हैं और बाहर की कंट्रीज़ को फिर हम टक्कर देंगे, हम अपना ट्रेड बढ़ाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये एक दूसरे को इकोनॉमिकली सपोर्ट कर रहे थे। अगर पॉलिटिकली सपोर्ट की बात करो, जैसे इन्होंने पार्लियामेंट बना ली, पॉलिटिकल कॉपरेशन, तो ये हमेशा जब ये पूरा ग्रुप इनका बन गया था तो ये क्या करते थे, पॉलिटिकली किसी और कंट्री से डील करना तो पहले सोचते थे आपस में बैठ के, फिर उससे डील करते थे, ठीक है। अब इन्होंने इतने तो कोशिशें कर ली थी अपनी फ्रेंडशिप को बढ़ाने के लिए। फाइनली क्या होता है, जब सोवियत यूनियन 1991 में टूट जाता है, डिसइंटीग्रेट हो जाता है, तो इनका यूरोपियन यूनियन बनने का जो सिस्टम चल रहा था वो फास्ट ट्रैक पे आ जाता है। क्यों? क्योंकि भैया अब पूरे वर्ल्ड में क्या हो गया था, इनको दिख गया कि भाई अब तो एक ही मोहल्ले का डॉन बचा है, यानी कि दुनिया में बस अब एक ही डॉन बचा है, वो कौन था, अमेरिका। यूएसएसआर तो डिसइंटीग्रेट हो गया था, तो इन्हें लगा अब ऐसा ना हो कि अमेरिका ही अपनी दादागिरी करनी शुरू कर दिया, अमेरिका ही हमें दबाना शुरू कर दे, तो क्यों ना हम सब जो अभी धीरे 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 फ्रेंडशिप में अभी एक दूसरे को जान रहे हैं, हम अपना ग्रुप बना लेते हैं और पूरे वर्ल्ड को बता देते हैं अब से हम एक हैं। तो इन्होंने क्या करा, 1992 में फाइनली यूरोपियन यूनियन इस्टेब्लिश हो जाती है और इस यूरोपियन यूनियन का एक फ्लैग बनता है, ये देख लो, इनके जो है पूरे अपने मेंबर्स बन जाते हैं। ये ऐसा फ्लैग बनाते हैं ब्लू कलर का, उसके ऊपर ये गोल्ड के बारह स्टार लगाते हैं सर्कल के अंदर, जो दिखाता है कि हम सब एक हैं, हम यूनिटी में सर्कल यूनिटी का सिंबल होता है ना, तो ये दिखाते हैं हम यूनिटी है हमारे अंदर, इसलिए ये अपनी यूरोपियन यूनियन बना देते हैं। तो सो, सोवियत यूनियन के डिसइंटीग्रेट होते ही इनका ना फास्ट ट्रैक हो जाता है सिस्टम की भैया यूरोपियन यूनियन अभी बना लेते हैं अपनी, और ये अमेरिका आ जाएगा फिर हमारे तंग करने के लिए, अभी हम इसे दिखाते हैं कि हम भी एक हैं, ठीक है। तो ये अपनी यूरोपियन यूनियन 1992 में बना लेते हैं और यूरोपियन यूनियन बनते ही ये क्या बोलते हैं कि अब हम अपनी कॉमन फॉरेन सिक्योरिटी पॉलिसी रखेंगे। फॉरेन सिक्योरिटी पॉलिसी क्या होता है, देखो गाइस, अब हम अपने कंट्री की बात करें तो इंडिया रशिया से कैसे रिलेशन रखेगा, चाइना से कैसे रिलेशन रखेंगे हम, ठीक है, क्योंकि चाइना के साथ हमारे बॉर्डर डिस्प्यूट्स भी है, पाकिस्तान के साथ कैसे होंगे, नेपाल के साथ कैसे होंगे हमारे रिलेशंस, हम खुद डिसाइड करते हैं, हमारी कंट्री की गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि हम बाहर के देश से कैसे डील करेंगे। इन्होंने कहा कि हम कॉमन फॉरेन सिक्योरिटी पॉलिसी रखेंगे, जैसे कि इनके जो मेंबर है फ्रांस है, जर्मनी है, जब भी इन्हें डिसाइड करना होगा कि ये बाहर के देशों से कैसे डील करेंगे तो पहले इकट्ठे बैठ के बात करेंगे, फिर रखेंगे अपना कोई पॉलिसी, ठीक है। कोऑपरेशन ऑन जस्टिस, एक दूसरे में भी अगर कभी लड़ाई हो गई तो हेल्प करेंगे, कोशिश करेंगे कि बातों को सुलझा ले, ऐसा नहीं जर्मनी फ्रांस वॉर करना शुरू कर दे, नहीं, एक दूसरे को कॉपरेट करेंगे, ठीक है। होम अफेयर्स पे भी और जस्टिस भी एक कंट्रीज़ के अंदर लाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। And the creation of single currency, सबसे बड़ा काम जो यूरोपियन यूनियन में ये करते हैं, अपनी इकोनॉमी, इकोनॉमिक इकोनॉमिक बहुत कर रहे थे ना ये कि हम इकोनॉमिकली कॉपरेट करेंगे, तो भाई ये सबसे बड़ा काम क्या करते हैं, ये एक करेंसी बना देते हैं। आपको पता होगा यूरोप की बहुत सारी कंट्रीज़ में एक ही करेंसी चलती है, यूरो, ठीक है। तो ये वो क्यों करते हैं, अपनी इकोनॉमिक कॉपरेशन करने के लिए ये सब एक करेंसी चला देते हैं। जैसे हमारी इंडिया की करेंसी रुपीज़ है, अमेरिका की डॉलर है, चाइना की अलग है, पाकिस्तान की अलग है, और जो है ये भूटान की अलग होगी और जापान की अलग होगी, हर कंट्री की करेंसी अलग अलग है। ये बहुत सारी कंट्रीज़ अपनी सिंगल करेंसी बनाती हैं। अब सिंगल करेंसी है तो आराम से लोग इधर से उधर जाएंगे तो उन्हें कोई एक्सचेंज नहीं कराना, और भी बहुत फ़ायदे इन्हें मिले उससे। इनकी करेंसी बहुत स्ट्रांग हो गई, डॉलर की टक्कर की हो गई, इनफैक्ट डॉलर से भी बढ़िया हो गई कहीं ना कहीं। तो ये सिंगल करेंसी इन्होंने बनाई, तो इन्होंने अपनी यूनिटी बनाई सो that ये अमेरिका को भी टक्कर दे पाए, क्योंकि अब क्या हो गया था, रशिया, सोवियत यूनियन ये सब डिसइंटीग्रेट हो गया, तो भाई अमेरिका ही एक सबसे ताकतवर बच गया था। तो इन्होंने अपना एक ऑर्गेनाइजेशन बना ली प्रॉपर, ठीक है। अब ये देखो आप, the European Union has evolved over time economic union to a political one.
From an
धीरे धीरे ये सिर्फ इकोनॉमी पे नहीं रहे, इन्होंने ना खुद को एक ऐसा नेशन दिखाना शुरू कर दिया, जैसे सोवियत यूनियन था ना उस टाइप से थोड़ा सा इन्होंने दिखाया खुद को कि हाँ हम सब एक देश ही है एक टाइप से, कुछ कुछ ये चाह रहे थे ऐसा हो जाए। और ये पता है क्या करती है, अपनी एक कॉन्स्टिट्यूशन भी बनाने की कोशिश करते हैं, बट वो अटेम्प्ट इनका फेल हो जाता है।
fact
एक बार कोशिश करते हैं कि अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन बना ले, अब भाई कॉन्स्टिट्यूशन बन जाता तो एक देश टाइप भी मान लिया जाता है इनको कि भाई हाँ ये भी एक देश टाइप ही हो गया है। इन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन की कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की कोशिश करी तो वो अटेम्प्ट इनका फेल हो जाता है क्योंकि सब लोग नहीं चाहते थे। एंड फाइनली जो है ये यूरोपियन यूनियन के पास अभी अपना एक फ्लैग है, अपना नेशनल एंथम भी है, ठीक है। और अपना एक फ्लैग भी है प्रॉपर ब्लू वाला, ये जो आपको दिखाया फाउंडिंग डेट है कि हाँ ये सेलिब्रेट करते होंगे इनका फाउंडिंग डेट पे, और करेंसी है, ठीक है। It has also some form of common foreign and security policy, कुछ इनकी कॉमन फॉरेन सिक्योरिटी पॉलिसी है, यानी कि कुछ इन्होंने लिख रखा है कि ये सारे दोस्त मिलकर कैसे बाहर की कंट्रियों से डील करेंगे। ऐसा नहीं है कि अगर इनके किसी एक दोस्त पे किसी कंट्री ने अटैक कर दिया तो ये जाके उसके दोस्त बन जाएंगे, नहीं, ये अपने दोस्त का साथ देते थे, ठीक है। सेकेंडली, जब ये यूरोपियन यूनियन बना था तो सोवियत यूनियन की भी बहुत सारी कंट्री डिसइंटीग्रेट हो गई थी, तो इन्होंने क्या करा था, जो ईस्ट यूरोप की कंट्री जो सोवियत यूनियन के गैंग से बाहर आई थी उनको भी जाके बोला आओ हमारे मेंबर बन जाओ। जैसे कि आज के समय पे चेक रिपब्लिक जो है जो है चेक रिपब्लिक ईयू का मेंबर है, यूरोपियन यूनियन का।
के समय पे
पहले ज़माने में चेक स्लोवाकिया नाम की ये पूरी कंट्री होती थी, ये यूएसएसआर के अलायंस के मेंबर थे। फिर इन्होंने पहले अपना पूरा सेपरेशन करा, चेक अलग बन गया, स्लोवाकिया अलग, चेक अब ईयू की मेंबर है। तो इस तरीके से इन्होंने ईस्ट यूरोपियन स्टेट्स को जाके कहा कि आप यूरोपियन यूनियन में आओ। अभी जो है ये यूरोपियन यूनियन बनना गाइस इतना आसान भी नहीं था, क्योंकि यूरोपियन यूनियन की जो कंट्रीज़ थी उनकी जनता को पसंद नहीं था कि हम ऐसी कॉमन तरीके से अपनी गवर्नमेंट को चलाएं। आप खुद सोचो कि अगर मैं आपको बोलूँ कि एक एशियन यूनियन बन रही है, उसमें पाकिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान सारी कंट्रीज़ होगी और हमें अपनी कुछ पावर जो है हम उनके बनाए हुए डिसीजंस को मानेंगे जो एक फॉरेन गवर्नमेंट बनाएगी, एशियन यूनियन की गवर्नमेंट, तो हम भी कहेंगे नहीं भैया हमें एशियन यूनियन की गवर्नमेंट नहीं सुननी, हम जो है इंडियन गवर्नमेंट जो रूल बनाएंगे हम तो वो चाहेंगे, क्योंकि उसमें हमारे लीडर्स बनाएंगे, हम फॉरेन लीडर्स से बनाए हुए रूल्स क्यों मानेंगे। एग्जैक्टली कहीं ना कहीं यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज़ के जनता में भी होता है, उन लोगों को अच्छा नहीं लगता है कि उनकी कंट्री की जो पावर है वो ईयू को दे दी जाए। वो कहते हैं भाई जर्मनी वाले कहेंगे हमारी गवर्नमेंट ही हमारे लिए फैसला लेगी, हम नहीं चाहेंगे कि ईयू जो इन्होंने एक इंटरनेशनल गवर्नमेंट बना रखी है अपनी वो हमारे लिए फैसला ले, ठीक है। There are also some reservation about including some new countries within the EU. अब उस पर भी बात होती है कि भाई ये ईयू में अगर नए मेंबर को जोड़े तो किस बेसिस पे आप जोड़ोगे एंड ऑल that, इस पे भी लोग कई बार जो है इनकी आपसी सहमति नहीं होती है। ईयू की जो है अब फाइनली अब हम बात करेंगे ईयू की इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सोशल इन्फ्लुएंस के बारे में, क्योंकि मैंने आपको कहा कि ईयू एक सुपर पावर है, एक सुपर नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, काफ़ी ज़्यादा ताकतवर है। तो अब प्रैक्टिकली देखेंगे कि कितनी पावरफुल है एक ईयू। तो सबसे पहले ईयू की इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस पढ़ते हैं, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा तो देख लो। इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस की बात करें तो वर्ल्ड्स की सेकंड बिगेस्ट इकोनॉमी है, अमेरिका के बाद सेकंड नंबर पे इकोनॉमी इनकी आती है। 2016 में इनका जीडीपी था more than dollar seventeen trillion, ठीक है। अब इनकी जो करेंसी है वो एक बहुत बड़ा थ्रेट पोज करती है यूएस डॉलर को। नेक्स्ट जो है इनका जो वर्ल्ड में शेयर है ट्रेड का वो यूएसए से भी तीन गुना ज़्यादा है। और तीन गुना ज़्यादा क्यों? क्योंकि इनके इतने सारे मेंबर हैं, हर कंट्री का ट्रेड में ला लोगे तो वो अमेरिका से तीन गुना ज़्यादा हो जाता है। और उसका इन्हें फ़ायदा मिलता है कि जब भी वर्ल्ड में कोई डिसीजन लिया जा रहा होता है ट्रेड के ऊपर तो इनकी बात मानी जाएगी, क्योंकि इनका ट्रेड सबसे ज़्यादा होता है। तो एक वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें बहुत फैसले लिए जाते हैं वर्ल्ड ट्रेड के ऊपर कि कितने तारीफ टैक्सेस लगेंगे इम्पोर्ट्स के ऊपर, कैसे जो है मूवमेंट होगा गुड्स का। तो जब भी कोई डिसीजन लिया जाता है तो जो है इनकी बात मानी जाती है, क्योंकि इनका ट्रेड सबसे ज़्यादा है, तो ये इनका प्लस पॉइंट रहता है।
ठीक है, अब इनकी जो इतनी इकोनॉमिक पावर है, क्योंकि इतने ट्रेड व्रेड करते हैं, तो ये एशिया के ऊपर, एशियन मार्केट्स जो हैं हमारे, वहाँ भी इनकी इन्फ्लुएंस और अफ्रीका में भी ये लाके हमारे यहाँ अपना फॉरेन गुड्स जो हैं बेचते हैं हमारे यहाँ पे लाके। EU also functions important bloc in World Trade Organization, इनका ट्रेड अच्छा खासा है, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिन्होंने शॉक थेरेपी लगाई थी ना वही वहाँ जाके सोवियत यूनियन में, तो इनकी काफ़ी चलती है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में, तो इनकी इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस है। पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की अगर बात करें तो इनके कुछ समय पहले तक दो मेंबर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के पार्ट थे। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल अभी आप चैप्टर फाइव में पढ़ोगे, उसमें यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में पांच परमानेंट मेंबर होते हैं जिन पे एक वीटो पावर होती है जो कतई बेहतरीन होती है। वीटो पावर में क्या होता है कि भाई अगर सब लोग जो डिसीजन ले रहे हैं, अगर पाँच में से एक मेंबर ने भी वीटो कर दिया तो वो बात नहीं मानी जाएगी। डिटेल में आप बाकी आगे वाले चैप्टर में पढ़ाऊंगी मैं आपको what exactly is veto. तो भाई इन वीटो मतलब है कि तुम्हारे खिलाफ डिसीजन अगर होने वाला है तो तुम वीटो कर दोगे तो वो नहीं होगा। और ये ऐसी पावर्स पूरी दुनिया में सिर्फ पांच कंट्री पे है जो परमानेंट काउंसिल के मेंबर है, France, Britain, China, Russia and USA, ये पांचों पे है। अब कुछ समय पहले तक तो फ्रांस और ब्रिटेन दोनों ही ईयू के मेंबर थे, तो इन पे दो जने थे अपने वीटो करने वाले। अब ब्रिटेन तो चला गया ईयू में से, बट फ्रांस अभी भी वहाँ पे परमानेंट सीट लेके बैठा है, ठीक है। तो इनके पास वीटो तक की पावर है और बहुत सारे नॉन परमानेंट मेंबर भी इनके सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर होते हैं। ईयू जो है वो यूएसए की पॉलिसीज़ को कई बार ना, जैसे यूएसए अपनी मनमानी करो तो कहीं ना कहीं ये यूएसए को मनमानी करने से भी रोक देते हैं, ठीक है। एंड नेक्स्ट आपको बता रखा है कि ईयू जो है ना वो डिप्लोमेसी में बिलीव करता है, ठीक है, साथ ही के साथ में इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट में, ये ना बाहर के देशों में जाके ना बहुत इन्वेस्टमेंट करते हैं, अपनी एमएनसी वगैरह लगाते हैं, तो उनसे जो है इस तरीके से डील करते हैं। साथ ही के साथ में ये नेगोशिएशन में बिलीव करते हैं कि बातचीत करके फैसले लिए जाए रादर देन बम फेंकना शुरू कर दो, मिलिट्री इन्फ्लुएंस दिखाओ, जो अमेरिका करता है। इसलिए कई बार जब चाइना से बातचीत करनी होती है तो ये यूरोपियन यूनियन की जो कंट्रीज़ है ये ज़्यादा आप मानो कि इनकी ज़्यादा सही से हो जाती है, क्योंकि ये ना बड़ा बातचीत करके फैसले करने में बिलीव करते हैं रादर देन कि हाँ भाई अपनी मिलिट्री की ताकत दिखाई जाए। जब भी ह्यूमन राइट्स वायलेशन की बात हो, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन की बात हो, तो इनकी कंट्री काफ़ी ना वो एक्टिव रहती है सब चीज़ों को लेके, क्योंकि ये इन चीज़ों में बिलीव करते हैं, ठीक है। अब मिलिट्री फोर्स की अगर हम बात करें, ऐसा नहीं है इनकी मिलिट्री ताकतवर नहीं है, नहीं, सेकेंड लार्जेस्ट मिलिट्री है इनकी। पूरा डिफेंस पे अगर हम इनका खर्चा देखें तो सेकेंड है यूएसए के बाद। और क्यों सेकेंड है? क्योंकि इतने बड़े बड़े देश इसके मेंबर है, फ्रांस, जर्मनी, इटली, इतने सब बड़े बड़े देश इसके मेंबर है, तो इनके मिलिट्री कंबाइन कर दो, सेकेंड नंबर पे आ गई। ईयू के जो मेंबर है फ्रांस, उसके बाद बहुत सारे न्यूक्लियर वेपन भी है, थ्री थ्री फाइव है, पहले तो ब्रिटेन भी थे तो उसके भी मिला लेते आप, ठीक है। It is also the world second most secure source of space and communication technology. Space and communication technology में जैसे अमेरिका पे नासा है बहुत आगे है, इनके पास भी अपनी स्पेस कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में काफ़ी इनका अच्छा योगदान है, ठीक है। Next, as a super national organisation EU is able to intervene in economic, political and social areas. अब ईयू इतना ताकतवर है तो वर्ल्ड के अंदर जब कोई इकोनॉमिक इश्यूज पे बात चल रही हो तो इन तो ये अपना डिसीजन मनवा सकते हैं, क्योंकि इन पे इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस है, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस भी है, और क्योंकि ये बातचीत में ऐसे नेगोशिएशंस में बिलीव रखते हैं तो कहीं ना कहीं सोशल एरियाज़ में भी ये काफ़ी जीत हो जाती है इनकी, ठीक है। अब ऐसा ही नहीं है कि ईयू हाँ बहुत बेहतरीन है, कुछ कुछ कमियाँ ईयू में भी है और ये कमियाँ बहुत बड़ी हैं ईयू को, एक्चुअली में ईयू का बहुत बड़ा थ्रेट है ये। क्या है देखो, ईयू क्या है, यूनिटी है, जब तक ये सारे साथ में रह रहे हैं तब तक ईयू चलेगा, ठीक है। सारे सबने अपना जो है बोल रखा है कि हम इकट्ठे हैं। जिस दिन जैसे ब्रिटेन निकल गया, कल को और निकल जाए, तो जब तक ये यूनिटी में रहेंगे तब तक ये पावरफुल रहेंगे। और कई बार इनकी लिमिटेशन यही है कि ये लोग यूनिटी में नहीं रहते। सुपर नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, बट कई बार इनके मेंबर कहते हैं हम अपनी फॉरेन पॉलिसी खुद डिसाइड करेंगे। जैसे फ्रांस कहेगा मैं अपनी फॉरेन पॉलिसी खुद डिसाइड करूँगा कि मैं लोगों से कैसे डील करूँ, ठीक है। बाकी मेंबर्स कहेंगे हम अपने हिसाब से करेंगे। तो जब ये अगर अपना अपना करने लगेंगे तो यूनिटी तो चली गई, ठीक है। डिफेंस पॉलिसीज़ भी काफ़ी बार इन लोगों की मैच नहीं करती है, तो काफ़ी बार इनके विचार मिलते नहीं और यूनिटी नहीं रहेगी तो they will जो है इनको काफ़ी प्रॉब्लम होगी। अब यहाँ ब्रिटेन का एग्जाम्पल दे रखा है, आज के समय तो ब्रिटेन मेंबर ही नहीं है ईयू का। अब आपको यहाँ दिख जाएगा कि ब्रिटेन कई बार अलग सोचता था ईयू से, तभी अब मेंबर नहीं है, छोड़ दिया उसने। British prime minister Tony Blair के बारे में बता रखा है, इन्होंने यूएसए को सपोर्ट करा था जब यूएसए ने इराक के अंदर इन्वेड करा था, बट जो है इन्होंने करा था, बट बाकी जो ईयू के मेंबर्स थे जैसे कि जर्मनी हो गया और फ्रांस हो गया, उन्होंने कहा था कि हम अमेरिका को सपोर्ट नहीं करेंगे। तो वैसे तो ये सब ईयू के मेंबर हैं, इन्हें सब इकट्ठा चलना चाहिए था, बट ब्रिटेन अपने दोस्तों की नहीं मानता है, जाके अमेरिका का साथ दे देता है। तो ये इनकी एक लिमिटेशन थी, ठीक है। ऐसे ही कई बार जो है और भी चीज़ें देखी गई हैं, जैसे कि ये ब्रिटेन के एक प्राइम मिनिस्टर थे जिनका नाम था मार्गरेट थैचर, इन्होंने यूके के मार्केट को यूरोपियन यूनियन से दूर रखा। वैसे इन सबके मार्केट एक है, कैपिटल गुड्स सबकी मूवमेंट फ्रीली हो सकती है, ठीक है। आपस में ट्रेड इनका बहुत आसानी से हो जाता है, टैक्सेस वैक्सेस बहुत कम होते हैं, फ्री फ्री ट्रेड्स बना रखे हैं इन्होंने। ये ब्रिटेन ने अपने मार्केट को अलग रखा, भाई हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं चलेगा, हमारी जो पॉलिसीज़ होंगी हम अपने आप से बनाएंगे, और तभी ये आज इसको छोड़ भी चुका है। डेनमार्क और स्वीडन ने मास्ट्रिच ट्रीटी साइन नहीं करी थी, मास्ट्रिच ट्रीटी से इन्होंने एक ही सिंगल करेंसी अडॉप्ट करी थी, यूरो। डेनमार्क और स्वीडन दोनों मेंबर है यूरो यूरोपियन यूनियन के आज भी, बट इन्होंने यूरो करेंसी नहीं रखी थी, ठीक है। These are the factor जो यूरोपियन यूनियन की एबिलिटी को लिमिट करते हैं। बस एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आएगा, इकोनॉमिक पॉलिटिकल मिलिट्री इन्फ्लुएंस बताओ, आपको नोट्स दिख गए हैं, ऐसे लिख देना है, लिमिटेशन ये रही, डन। अब आते हैं अपने नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन पे जो है हमारी एशिया। सेकंड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ते हैं जो है एशियान, ठीक है। एशियान है association of South East Asian nation, इसकी फुल फॉर्म एग्जाम में ये भी आ सकता है। सबसे पहले देख लो एशियान, ये साउथ ईस्ट एशियन नेशंस होते कौन से हैं, तो ये nations Indonesia, Malaysia, Thailand, Singapore, Myanmar, Laos, Vietnam, Philippines, Brunei, ये हैं कौन से नेशंस, ये हैं हमारे साउथ ईस्ट एशियन नेशंस, ठीक है। इन सब ने ही मिलकर अपनी ऑर्गेनाइजेशन बनाई है एशियान। अब क्यों बनाई है वो जानते हैं हम, ठीक है। तो ये बनाया था एशियान वो जानते हैं।
उन्होंने क्यों जो
देखो ये जो एरिया सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इनको भी बहुत ज़्यादा सफरिंग हुई, क्योंकि देखो इनके ऊपर ना बहुत बार कॉलोनियलिज्म हुआ था, कई बार हुआ था फ्रेंच कॉलोनियलिज्म, कई बार हुआ इनके ऊपर जापानीज़ कॉलोनियलिज्म भी, कई बार ब्रिटेन। जैसे इंडिया को कॉलोनी बना रखा था ब्रिटिशर्स ने, ऐसे इन कंट्रीज़ के ऊपर भी अलग अलग जाके जो थे ये एक पावर्स कॉलोनी बना रही थी, जिसकी जापान ने भी इन्हें अपना कॉलोनी बनाया था और यूरोप की कंट्रीज़ ने भी। तो आपको पता है कि भाई जब ये कॉलोनी बनाते हैं तो कितना लूटते हैं ये पर्टिकुलर कंट्री को। तो इन सभी कंट्रीज़ की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा ये बैकवर्ड थे और काफ़ी ज़्यादा इनके जो है इनकी इकोनॉमी बहुत रुइन हो रखी थी। तो वर्ल्ड वॉर टू के बाद जब कॉलोनियलिज्म एंड होने लगता है, जैसे कि इंडिया को भी फ्रीडम मिल गया था 1947 में वर्ल्ड वॉर टू के कुछ समय बाद में ही, ठीक है। तो जो है जैसे इन लोगों को भी फ्रीडम मिलना शुरू होता है तो ये लोग सोचते हैं कि क्यों ना हम सब जो है अपने रीजन को स्ट्रॉन्ग करें, एक दूसरे को जो है अपनी एक कम्युनिटी बना लेते हैं। तो ये लोग अपनी कम्युनिटी बनाते हैं एंड ये कम्युनिटी बनाते हैं जिसका नाम रखते हैं ये एशियन, ठीक है। अब ये एशियन बनता कैसे है? तो ASEAN was establish in 1967, इसको लर्न कर लो, वन मार्कर डेफिनेशन एनीथिंग। फाइव कंट्रीज़ मिलके एशियन बनाती हैं, ठीक है। जो कौन कौन सी कंट्रीज़ थी? Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, ठीक है। इसको आप लर्न कर लो I M P S T, I M P S T short form करके। ये फाउंडिंग मेंबर्स है एशियन के। पांच कंट्रीज़ मिलके बैंकॉक डिक्लेरेशन साइन करती हैं, एक एग्रीमेंट साइन करती है, आज से हम एक ऑर्गेनाइजेशन बना रहे ASEAN. Later on Brunei Darussalam, Vietnam, Lao PDR, Myanmar, Cambodia भी एशियन को ज्वाइन कर लेते हैं और फिर इनका मेंबर्स की काउंटिंग कितनी हो जाती है, दस हो जाती है, ठीक है। ये अपने दो मेन ऑब्जेक्टिव रखते हैं एशियन। अगर कोई ग्रुप, जैसे मैं ग्रुप बना रही हूँ, हम अपना एक ग्रुप बनाते हैं, उसमें हम क्या करेंगे, हमने अपना दो गोल रखे कि एक हमें बोर्ड एग्जाम में नाइन्टी नाइन परसेंट आनी है और दूसरा पढ़ते समय हमें टेंशन नहीं लेनी है, हम एक पीसफुल स्टडी माहौल बनाएंगे जिससे कि हम बिना प्रेशर के पढ़ाई कर पाए, हमें पढ़ाई अच्छी लगनी शुरू हो, ऐसा कुछ हमने ऑब्जेक्टिव बनाया that we will enjoy studies.
हमारे
और जब स्टडी को एंजॉय करेंगे तो दूसरा गोल है हमारा अच्छी परसेंटेज लेकर आना। हमने एक ग्रुप बनाया, उसके दो ऑब्जेक्टिव रखे। ऐसे ही इन्होंने अपना ग्रुप बनाया, दो ऑब्जेक्टिव रखे, पहला कि ये सब कंट्रीज अपनी इकोनॉमी संभालेगी, दूसरा रीजनल पीस एंड सिक्योरिटी को प्रमोट करेंगी, क्योंकि ये सब नेबर्स थे, नेबर्स आपस में काफ़ी बार लड़ते रहते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक इश्यूज नहीं होते नेबर के बीच में, बॉर्डर डिस्प्यूट होते हैं, भाई एक दूसरे से बॉर्डर पे लड़ रहे हैं, रिवर बॉर्डर डिस्प्यूट। तो इन्होंने कहा अब अगर हम अब आपस में लड़ना शुरू कर देंगे तो हमारा क्या होगा, वैसे हमारी इकोनॉमी इतनी ख़राब है। तो इन्होंने सोचा कि रीजनल पीस करेंगे, आपस में भी लड़ाइयाँ नहीं करेंगे, एक दूसरे की मदद करेंगे और जो है साथ ही के साथ इकोनॉमी को बढ़ावा देंगे, ठीक है।
है
कि आपको याद रखने, इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ाना, रीजनल पीस प्रमोट करना। अब ये ईयू की तरह एक ऐसा सुपर नेशनल ऑर्गेनाइजेशन नहीं बनना चाहते थे कि भाई हाँ अमेरिका को टक्कर देंगे, नहीं। इनका जो मोटिव था वो ये था कि अपनी इकोनॉमी बढ़ाई जाए, आपस में भाईचारा रखे, लड़ाई झगड़े ना करे और ख़ुद को हम अच्छे से डेवलप कर पाए। ये अपना एक दिन सेलिब्रेट करते हैं जिसे कहा जाता है एशियन वे। ये काफ़ी इनफॉर्मल सा मीटिंग होती है इनकी, जहाँ ये लोग आपस में बातचीत करते हैं, बट ऐसे मुद्दों पे नहीं जिन पे लड़ाई हो जाए, नॉन कॉन्फ्रंटेशनिस्ट एक हेल्दी सी इनकी असेंबली होती है जहाँ पे एक पार्टी हो गई समझ लो, जहाँ पे ये जाते हैं सब कंट्रीज़ में भाईचारा बढ़ाने के लिए, ये आपस में वहाँ जाके मिलते हैं। एंड इनका एक बहुत बड़ा एजेंडा है रिस्पेक्ट ऑफ नेशनल सोवरेनिटी, यानी कि जो 10 की 10 कंट्री हैं ये नेशनल सोवरेनिटी एक दूसरे की नहीं छेड़छाड़ करेंगे। यानी कि सोवरेनिटी मतलब होता है कंट्री की खुद को रूल करने की पावर। तो इन्होंने कहा कि जो कंट्री खुद को जैसा रूल कर रही है, जैसे लॉज बना रही है बनाएगी, हम एक एसोसिएशन है, हम एक ग्रुप है, इसका मतलब ये नहीं हम इंटरनल अफेयर्स में दखल अंदाजी करेंगे या एक कंट्री को बताएंगे आपस में एक दूसरे को कि कैसे अपनी कंट्रीज़ को चलाओ। नहीं, हम जो है डिफरेंट वे में एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। जैसे ईयू में तो कहीं ना कहीं जो है फॉरेन पॉलिसी पे बात हो रही थी कि फॉरेन पॉलिसी एक जैसी बनाई जाए एंड ऑल that, इन्होंने कहा नहीं, हम एक दूसरे की नेशनल सोवरेनिटी में जो है बिल्कुल भी दखल अंदाजी नहीं करेंगे, सब एक दूसरे की नेशनल सोवरेनिटी को रिस्पेक्ट करेंगे। फिर 2003 में जाके जो है ये अपना एक और एक इनिशिएटिव करते हैं, वो क्या है, ये अपनी तीन कम्युनिटीज़ बनाते हैं इकोनॉमिक कॉपरेशन के लिए, सिक्योरिटी के लिए, तो वो अभी हम पढ़ेंगे। और ये one of the fastest growing economy भी बन चुकी थी वर्ल्ड की। तो धीरे धीरे मैं इनको क्यों कह रही हूँ कि भाई ये काफ़ी अच्छी बड़ी ताकतवर पावर हैं, ये क्यों है कि एसोसिएशन ऐसी है जो पावरफुल है, क्योंकि इनकी इकोनॉमी बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही थी। तो चलो अभी इनकी ये कम्युनिटीज़ पढ़ने से पहले एक बार मैं आपको एशियान का फ्लैग भी दिखा देती हूँ। ये है एशियान का फ्लैग और इस पर इन्होंने ना टेन पैडी के जो है वो है स्टॉक्स है। पैडी होता है चावल, चावल के जो धान होती है वो दस दिखा रखे हैं। ये इनकी यूनिटी शो कर रहा है कि ये जो है पूरा का पूरा ये आ, सब लोग कंट्रीज जो है एक दूसरे के साथ यूनिटी में रहेंगी। तो ये टेन स्टॉक्स ऑफ पैडी इनके टेन मेंबर्स को सिग्निफाई करते हैं, ठीक है। ये देखो one two three four five six seven eight nine ten, ठीक है, दस के दस मेंबर्स। चलो अब इनकी कम्युनिटीज़ को देखते हैं। तो सबसे पहले एशियन सिक्योरिटी कम्युनिटी है। सिक्योरिटी कम्युनिटी का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव था दैट ये territorial dispute should not developed into arm confrontation, कि आपस में जो ये नेबर्स हैं अगर कोई भी टेरिटरी बॉर्डर डिस्प्यूट हो तो ये आपस में वॉर स्टार्ट नहीं करेंगे। फिर फ्रेंडशिप और ग्रुप किस बात का जब एक दूसरे पे ही आप हमला करना शुरू कर दो। Members promise to uphold ideals of peace, कि आपस में पीस रखेंगे। 2023 के बाद तो इन्होंने और भी काफ़ी सारे ऐसे इनिशिएटिव कर रहे हैं कि आपस में पीस का माहौल बढ़े, कॉपरेट करें, न्यूट्रलिटी एंड नॉन इंटरफेरेंस, यानी कि एक दूसरे की कंट्री की गवर्नेंस में दखल अंदाजी नहीं करेंगे। बट साथ ही के साथ जो है अगर कोई प्रॉब्लम आई, जैसे कि आपस में नेबर हैं, कोई बातचीत अगर कोई बात बिगड़ गई है तो ऐसा नहीं कि मिलिट्री कॉन्फ्रंटेशन करेंगे, बैठ के बातचीत करेंगे। एशियन रीजनल फोरम इन्होंने स्टैब्लिश करी थी 1994 में, coordinates the matter of security and foreign policy among the member nation, कि सिक्योरिटी कैसी रहेगी कंट्रीज़ की और फॉरेन पॉलिसी यानी कि ये सब कंट्रीज़ बाकी देशों से कैसे डील करेंगे, उस चीज़ पे बातचीत करने के लिए इन्होंने एक एशियन रीजनल फोरम बनाई थी जहाँ ये बैठ कर डिसाइड करते थे कि अमेरिका से कैसा रिश्ता रखेंगे, इंडिया से कैसा रखेंगे और बाकी कंट्रीज से कैसा रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है एशियन इकोनॉमिक कम्युनिटी, जिसका लोगो ये रहा, ऐसा यहाँ लिखा हुआ ना ए ई सी, ठीक है।
ये मतलब कि A E C Asian economic community का यहाँ लगा हुआ है। तो एशियन इकोनॉमिक कम्युनिटी क्रिएट हुई थी common market and production base within the ASEAN के लिए, जिससे कि ये लोग सोशल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर पाए। कॉमन मार्केट मतलब हो गया कि ये दस की दस कंट्री में जो मार्केट है इसमें ये एक दूसरे की कंट्री में जाके गुड्स को आराम से बेच सकती हैं, इतना टैक्स वैक्स इन्हें नहीं बनेगा, फ्री ट्रेड होएगा इन लोगों के बीच में, ठीक है। The economic community would also like to improve the existing ASEAN dispute settlement mechanism to resolve economic dispute. अब अगर इनके बीच में कोई इकोनॉमिक डिस्प्यूट पहले से चल रहे हैं, ठीक है, खरीदारी कर रहे हैं, एक दूसरे को चीज़ें बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, तो कोई डिस्प्यूट अगर अराइज हुआ था तो वो बैठ के संभाल के उसको जो है ख़त्म करो। ASEAN has focused on creating free trade area for investment, labour and services. Free trade area हम बनाएंगे कि लेबर भी जो एक कंट्री दस कंट्री है तो आपस में इधर उधर लेबर मूव कर पाएँ, लोग इधर से उधर माइग्रेट आसानी से कर पाएँ, ठीक है, सर्विसेज आराम से दे पाए, इधर से उधर कंट्री में जाके इन्वेस्टमेंट कर पाए, वो सब आसान तरीके से हो। रिस्ट्रिक्शंस बहुत कम करी इन्होंने। U S A have China have already move fast to negotiate free trade areas जो है वो सेट कर चुका है। बेसिकली यूएसए और चाइना इनके यहाँ जाके बहुत अपनी कंपनी लगा के इन्वेस्टमेंट वगैरह करनी स्टार्ट भी कर चुका है। तीसरी कम्युनिटी है एशियन सोशो कल्चर कम्युनिटी, जिसके बारे में ज़्यादा हमें नहीं बता रखा है।
तीस ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं हम ASEAN as a regional organisation. जैसे कि ये एक पूरे रीजन के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन है, हमारे वर्ल्ड के लिए एक सेकेंड ऑर्गेनाइजेशन है जो काफ़ी पावरफुल है। तो वर्ल्ड में हम इसे कैसे देख सकते हैं? तो सबसे पहले ये रीजनल ऑर्गेनाइजेशन बहुत ग्रो कर रही है, इसकी इकॉनमी बहुत ग्रो कर रही है। इनका एक विजन 2020 था जिसमें इनके मुताबिक इन्होंने सोचा था कि ये इंटरनेशनल कम्युनिटी में ज़्यादा योगदान देंगे, ज़्यादा अपना जो है अपनी तरफ से इन्वॉल्व होंगे। पहले इन लोगों ने कोशिश करी थी अपनी कंट्री की इकॉनमी को संभालने के लिए जब ये बने, उसके बाद काफ़ी समय इन्होंने अपनी इकॉनमीज़ को संभाला और जब इकॉनमी संभल गई, ग्रो होने लग गई, फिर ये इंटरनेशनल कम्युनिटी में थोड़ा इन्होंने हिस्सा लेना शुरू करा। The vision rests on the fact that ASEAN has encouraged its member countries to resolve disputes through negotiation. अब इन लोगों ने हमेशा कोशिश करी है दैट इनकी मेंबर्स के बीच में जो लड़ाइयाँ चल रही थी वो जो है इशू को रिजॉल्व किया जाए बातचीत करके। जैसे कि एसियान ने कोई कम्बोडियन कॉन्फ्लिक्ट इनका चल रहा था उसको एंड करने के लिए इन्होंने को बहुत कोशिश करी, कम्बोडियन का मेंबर है, और ईस्ट तिमर क्राइसिस इसको भी एंड करने के लिए इन्होंने अपनी तरफ से कोशिश करी, ठीक है। अब इंडिया और एसियान की बात करें अगर हम, तो कोल्ड वॉर के समय पे इंडिया जो है एसियान के साथ ज़्यादा अच्छे रिलेशन मेंटेन नहीं कर पाया था। हाउएवर अब एसियान जैसे कि इतना ज़्यादा इकोनॉमिकली ग्रो हो रहा है तो इंडिया ने फ्री ट्रेड एरिया साइन कर रखे हैं एसियान के दो मेंबर्स के साथ, सिंगापुर और थाईलैंड के साथ। और अब हम इंडिया जो है पूरे एसियान के साथ भी जो है साइन करने की सोच रहा था। And in fact ASEAN India F T A came into effect in 2010। तो 2010 में इंडिया और एसियान का एफ टी ए जो है वो लागू हो गया। हम अपना नेक्स्ट टॉपिक पे जो है इंपॉर्टेंस ऑफ एसियान, एसियान की इंपॉर्टेंस हमें बतानी है, ठीक है। तो एसियान की स्ट्रेंथ है in its policies of interaction and concentration with the member states. ये हम ना, ना बातचीत बहुत करते हैं आपस में, कोई भी डिसीजन लेने से पहले ऐसा नहीं लड़ाई करेंगे आपस में, नहीं, अपने अंदर इनकी यूनिटी काफ़ी अच्छी है। It is the only regional association in Asia that provides a political forum where Asian countries and the major powers can discuss political and security issue. अब एशिया के अंदर ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे एशिया की कंट्रीज जाके बातचीत कर सकती हैं, ठीक है। ये सब, ये सब इतनी कंट्रीज़ हैं, इनको जैसे कोई आपस में एशिया की कंट्रीज़ को कोई डिसीजन लेना हो, कोई उनमें बीच में कुछ ऐसी बातें हैं जिनको उनको डिसाइड करना हो, कोई लड़ाई है उसको ख़त्म करना हो, तो एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है। ऐसे कैसे फ़ोन करके कहोगे हाँ भाई तुझसे बात करना, नहीं, एशियन है, एशियन की मीटिंग्स होती हैं, वहाँ मिल गएंगे ये सारे के सारे मेंबर्स और अपने आप जो है डिस्प्यूट्स हल होते रहते हैं और एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है, ठीक है।
ओके
अब पढ़ते हैं अपनी थर्ड सेंटर ऑफ पावर जो है चाइना। तो चाइना को हम कहते हैं कि China is very powerful, China की इकॉनमी बहुत राइज हो रही है, तो कहीं ना कहीं वो सब हुआ था 1978 के बाद में, जब चाइना ने एक इकोनॉमिक मॉडल अपनी कंट्री में इस्टेब्लिश करा था, ठीक है। अभी चाइना को ये भी कहा जाता है कि ये यूएसए से भी आगे जा सकता है, 2040 के बाद ये यूएसए की इकोनॉमी को भी टेक ओवर कर लेगा। तो वो सब हुआ क्यों, हिस्ट्री से जाके हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप जानोगे चाइना के इकोनॉमिक मॉडल के बारे में। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा एक्सप्लेन चाइनाज इकोनॉमिक मॉडल, और लॉन्ग आंसर में ये आने वाला है, ठीक है। तो after the inception of People's Republic of China, यानी कि जब People Republic of China start होता है, फॉर्म होता है 1949 में, तो इन्होंने अपने आप पे कम्युनिस्टिक रेवोल्यूशन करा था under the leadership of Mao.
China ने कम्युनिज्म
अपने आप कम्युनिस्टिक रेवोल्यूशन करा था। कम्युनिज्म मतलब भाई तुम्हें पता है कि भाई सोवियत यूनियन ने जैसे अपने आप मॉडल लगाया था ना कि प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं होगी, सब कुछ गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी और गवर्नमेंट अपने हिसाब से कंट्री को चलाएगी, सो that जो है कंट्री में इंडस्ट्रियल सेक्टर डेवलप हो, एग्रीकल्चर बढ़े। तो वैसा ही मॉडल इन्होंने कुछ अपने यहाँ पे लगाया था। इकोनॉमिकली बैकवर्ड था चाइना बहुत ज़्यादा, फिर ये कम्युनिस्ट चाइना बन जाता है और जैसे ही कम्युनिस्ट चाइना बनता है तो ये अपना कैपिटलिस्टिक वर्ल्ड से सारे नाते तोड़ देता है। कैपिटलिस्टिक वर्ल्ड मतलब यूएसए वगैरह से कोई रिलेशन नहीं रखता, जहाँ पे प्राइवेट प्रॉपर्टी अलाउड होती है, प्राइवेट इंडस्ट्रीज होती है, उन सबसे कोई रिश्ता नहीं रखता है।
कराएगा।
कम्युनिज्म पे अपने मॉडल को चलाता है जैसे कि यूएसएसआर चलाता था और यूएसएसआर का काफ़ी करीबी बन के रहता है, ठीक है। तो जितने समय कम्युनिज्म चल रहा था चाइना में, तो चाइना कैपिटलिस्टिक वर्ल्ड से रिश्ता नहीं रखता था, ज़्यादातर चाइना जो है यूएसएसआर के साथ ही प्रॉपर अपनी फ्रेंडशिप रखता था और यूएसएसआर से काफ़ी मदद भी लिया करता था। The model was to create a state owned heavy industry. इन्होंने अपना कम्युनिज्म क्यों लगाया था? क्योंकि कम्युनिज्म लगते ही गवर्नमेंट के द्वारा बनाई गई बहुत हैवी इंडस्ट्रीज बन जाती है। चाइना के इंडस्ट्रियल सेक्टर के बारे में आपको अभी भी पता है क्या क्या बनाते हैं वो लोग। तो इन्होंने ये यहीं से शुरुआत करी थी कम्युनिज्म से। इन्होंने कम्युनिज्म करा और गवर्नमेंट ने बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ लगाई और उससे इन्होंने जो क्या करा, जो कैपिटल उससे बनी इंडस्ट्री लगा के जो पैसा इनके पास आया चाइना के पास, उस पैसे से इन्होंने अपनी कंट्री में एग्रीकल्चर करा, ठीक है। अब ये सब करना थोड़ा मुश्किल हो जाता था जब भी इन्हें फॉरेन टेक्नोलॉजी खरीदनी पड़ती थी, क्योंकि चाइना को जो है बढ़िया बढ़िया टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में बढ़िया बढ़िया मशीनरी लगानी है, तो टेक्नोलॉजी कहाँ से खरीदनी पड़ती थी? वेस्टर्न वर्ल्ड से, अमेरिका वगैरह से खरीदनी होगी। अब फॉरेन टेक्नोलॉजी खरीदने के लिए क्या चाहिए होता था? डॉलर चाहिए होता था, फॉरेन एक्सचेंज चाहिए होते थे। अब इनके पास कैसे आएंगे डॉलर जब ये कुछ जो है बाहर से इतना डीलिंग कर ही नहीं रहे थे इतना ज़्यादा, तो तो इन्होंने क्या करा, अब इनके पास जितना भी फॉरेन एक्सचेंज होता था उसको इन्होंने बचाना शुरू करा। अब उस कमी को इन्होंने पूरा कैसे करा? They decided to substitute import by domestic goods.
तो इन्होंने क्या करा, इंपोर्ट क्या होता है, इंपोर्ट बाहर के देशों से चीज़ें खरीदना। तो इन्होंने क्या करा, जो भी चीज़ें बाहर के देश से खरीद रहे थे उसको एंड करा, ठीक है, और डोमेस्टिकली उन चीज़ों को बनाना शुरू करो। सपोज़ करो ये कोई कपड़े मंगा रहे हैं बाहर से, तो इन्होंने कपड़े मंगाने बंद कर दिए, अपने यहाँ बनाने शुरू करे। ये चावल मंगा रहे हैं बाहर से, चावल अब मंगाने बंद कर दिए, अपने यहाँ बनाना शुरू कर दिए। तो इम्पोर्ट के लिए भी डॉलर की ज़रूरत होती है, तो इन्होंने जब वहाँ से बचत हुई, वहाँ पे डॉलर का खर्च होना कम हो गया, तो डॉलर आया इनके पास, फॉरेन एक्सचेंज आया, और वो फॉरेन एक्सचेंज को इन्होंने सेव करके रखना टेक्नोलॉजी खरीदने के लिए। तो ये काफ़ी स्ट्रेटेजिकली चले कि इम्पोर्ट्स बंद करो, अपने यहाँ सब कुछ उगाओ, अपने यहाँ सब कुछ बनाओ, और जो पैसा बच रहा है फॉरेन एक्सचेंज का इम्पोर्ट्स कम करने से, उस फॉरेन एक्सचेंज से टेक्नोलॉजी खरीदो। ये काम इन्होंने शुरू करा और वो टेक्नोलॉजी से बढ़िया बढ़िया इंडस्ट्री लगाओ। अब ये मॉडल का इन्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। इस मॉडल से चाइना की जो रिसोर्सेज थी उसमें एक फाउंडेशन बन गई, बढ़िया से इनका इंडस्ट्रियल सेक्टर बन गया जो पहले कभी हुआ ही नहीं था। एम्प्लॉयमेंट बहुत बड़ी, भाई इंडस्ट्रीज़ लगी तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ी, सोशल वेलफेयर स्कीम्स भी थी क्योंकि कम्युनिस्टिक वर्ल्ड था, कम्युनिस्टिक नेशन था, तो लोगों को रोटी कपड़ा मकान मिनिमम वेलफेयर स्कीम्स बहुत अच्छे से मिला करती थी। लोगों को इन्होंने बहुत ज़्यादा एजुकेट करा क्योंकि कम्युनिज्म में गवर्नमेंट की ड्यूटी है ना एजुकेशन प्रोवाइड करना, तो लोग बहुत एजुकेटेड हुए और इनकी इकोनॉमी ग्रो होनी शुरू हो जाती है पाँच से छः परसेंट पर, तो काफ़ी अच्छा खासा रेट था ये, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि ये जो चाइना का मॉडल था कम्युनिज्म लगाने वाला सिर्फ अच्छा ही अच्छा था, कुछ इसकी शॉर्टकमिंग थी, वो ये थी कि पाँच से छः परसेंट इनकी इकोनॉमी तो बढ़ रही थी, बट इकोनॉमी के साथ साथ इनकी पॉपुलेशन भी दो से तीन परसेंट पे बढ़ रही थी हर साल, और वो जो है फिर इकोनॉमिक ग्रोथ भी कुछ नहीं थी जितनी तेज़ी से इनकी पॉपुलेशन चल रही थी। एग्रीकल्चर प्रोडक्शन जो था इनका वो इतना सफिशेंट नहीं था कि वो इंडस्ट्री के लिए जनरेट कर पाए सरप्लस, यानी कि एग्रीकल्चर जो से इनका जो चावल है, आटा है, जो भी ये उगा पा रहे थे वो पर्सनल कंजम्पशन के लिए उगा पा रहे थे, इंडस्ट्रियल सेक्टर जो होता है वहाँ तक नहीं पहुँचा पा रहे थे, क्योंकि जब इंडस्ट्रीज़ पे पहुँचाएंगे तो और बढ़िया ये अपनी एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज़ बना सकते हैं, तो एग्रीकल्चर इनका अच्छा खासा नहीं था, ठीक है। ये शॉर्टकमिंग्स थी इनके मॉडल की। तो फिर जब इनके कुछ कमी दिखने लगती है तो इन्होंने फिर प्लानिंग से चले। तो क्या करते हैं ये, चाइना के जो लीडर्स थे वो चेंज करते हैं अपनी पॉलिसी को नाइनटीन सेवेंटीज़ से। चाइना ने अपना पॉलिटिकल इकोनॉमिक आइसोलेशन जो है वो एंड कर देती है यूनाइटेड स्टेट्स के साथ इन द 1972। 1972 में जो ये चाइना ज़्यादा डीलिंग नहीं कर रहा था ना बाहर के देशों से, उनको कहता था कि भाई मैं तो मिनिमम ही ट्रेड टर्म्स रखूँगा एंड ऑल that, ये अपना जो है वो सारा आइसोलेशन एंड कर देता है और यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि अमेरिका के साथ अपने रिलेशंस को स्ट्रॉन्ग करता है। इस समय पे चाइना के प्रेसिडेंट थे प्रीमियर ज़ोऊ एनलाई, और ये फोर मॉडर्नाइजेशन रिफॉर्म्स लेकर आते हैं अपनी कंट्री में कि अब हम अपने आप को मॉडर्न करेंगे, कम्युनिज्म अब इनको समझ में आ गया था ज़्यादा समय तक नहीं चलेगा तो कुछ चेंज की ज़रूरत है। तो ये फोर मॉडर्नाइजेशन रिफॉर्म लाते हैं एग्रीकल्चर में, इंडस्ट्री में, साइंस, टेक्नोलॉजी एंड मिलिट्री में 1973 में। वन मार्कर है, फोर मॉडर्नाइजेशन रिफॉर्म कब लाए थे ज़ोहू एनलाई, तो 1973 में लाए थे।
1978 में इनके लीडर कोई और आ जाते हैं, दूसरे आ जाते हैं जिनका नाम है डेंग जियाओपिंग, तो वो ओपन डोर पॉलिसी लगाते हैं एंड इकोनॉमिक रिफॉर्म्स करते हैं चाइना के अंदर, ठीक है। लगाते हैं ये higher productive investments of capital and technology from abroad. Basically open door policy मतलब ये था, पहले चाइना ने खुद के बॉर्डर्स को गार्ड कर रखा था। ये बाकी देश की एम एन सीज जो होती थी ना, उनको अलाउ नहीं करते थे हमारे यहाँ आ जाओ कि भाई मैकडोनल्ड्स आ जाओ, डोमिनोज आ जाओ, सैमसंग आ जाओ, ये वाला ब्रांड आ जाओ, हमारे यहाँ पे अपनी फैक्ट्री लगा लो, हमारे यहाँ पे अपनी कंपनी लगा लो, अलाउ नहीं करते थे। अब इन्होंने ओपन डोर पॉलिसी के बाद अलाउ कर दिया कि आके हमारे यहाँ अपनी कंपनी लगाओ, हमारे यहाँ तो इतनी पॉपुलेशन है, तुम्हारे यहाँ पे काम करेगी, तुम्हें सस्ती लेबर मिल जाएगी, हम एम एन सी लगा के हम अपना फ़ायदा देख लेंगे। तो इन्होंने ओपन डोर कर दिया था। क्यों करा था कि भैया फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगी, पैसा देंगे ना उनको वो साथ ही के साथ जब कोई फॉरेन कंपनी आती है तो वो अपनी टेक्नोलॉजी भी लेकर आती है, तो ये उसकी टेक्नोलॉजी को कॉपी कर सकते थे, ठीक है। China followed its own path of introducing market economy. देखो चाइना भी कम्युनिज्म से कैपिटलिज्म में एंटर करना शुरू करता है। सोवियत यूनियन का भी तो यही था, कम्युनिज्म से कैपिटलिज्म में जाता है, बट सोवियत यूनियन में लगी थी शॉक थेरेपी, क्योंकि उन्होंने एकदम से सब कुछ कर दिया था। चाइना में शॉक थेरेपी नहीं लगी, इनफैक्ट चाइना ने धीरे धीरे रख के कदम रखा, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने जो इनका एग्रीकल्चर कम्युनिस्टिक वर्ल्ड पे चल रहा था, तो पूरा प्राइवेट फार्मिंग नहीं होती थी, कलेक्टिव फार्मिंग होती थी, सबसे पहले इन्होंने प्राइवेटाइजेशन करी अपनी एग्रीकल्चर की 1982 में। लिखते रहो, सब वन मार्कर है, ठीक है। फिर जो है इंडस्ट्रीज़ का प्राइवेटाइजेशन करा 1998 में। वो याद है रशिया में क्या हो गया था, गराज सेल हो गई थी, सारी इंडस्ट्री बिक गई थी बिल्कुल ही लो प्राइसेस पे। इन्होंने पहले एग्रीकल्चर को प्राइवेट करा, तरीके से एग्रीकल्चर को प्राइवेटाइजेशन में लेकर आए, लोगों को प्राइवेट फार्म्स बांटे, जब वो संभले उसके बाद ये इंडस्ट्रीज़ को प्राइवेट करते हैं। फिर इन्होंने ट्रेड बैरियर्स एलिमिनेट करे सिर्फ और सिर्फ स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में। स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स क्या होते हैं, सपोज करो कंट्री के अंदर एक ऐसा हिस्सा बना देते हैं जहाँ पे ये बाकी कंट्रीज़ को कहते हैं आके आप हमारी कंट्री के इस हिस्से में एमएनसी लगा लो, इस हिस्से में आके आप हमारा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, हम आपको इलेक्ट्रिसिटी देंगे, हम आपसे टैक्सेस ज़्यादा नहीं लेंगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा करेंगे। इन्होंने अपनी कंट्री में स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाए और सिर्फ ट्रेड बैरियर वहीं पे हटाए, सो that foreign investor आए, इनके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें। In China the state played the continuous role in the central role in setting. अब चाइना में क्या हुआ, देखो रशिया में तो ना वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन आ गई थी और आईएमएफ आ गई थी और शॉक थेरेपी लग गई कम्युनिज्म से कैपिटलिज्म में जाने में। यहाँ पे कम्युनिज्म से कैपिटलिज्म में इनकी खुद की गवर्नमेंट लेके गई तो कोई शॉक थेरेपी नहीं लगी, ठीक है।
ओपन डोर तो धीरे
पॉलिसी की बात करते हैं। अब अगर बेनिफिट्स देखिए इनकी ओपन डोर पॉलिसी के, तो क्या बेनिफिट्स होते हैं, क्या इन्हें प्राइवेटाइज करने का एग्रीकल्चर को कोई फ़ायदा हुआ था? हाँ, प्राइवेटाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर से क्या हुआ, प्राइवेटाइजेशन एग्रीकल्चर से लोगों के एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ा, सबका अपना अपना खेत था। पहले क्या है, कम्युनिटी वाले फार्म है, तो जो भी फसल निकल रही है पता है भाई बंटवारा हो जाना है, प्रॉफिट तो हमें होना नहीं, तो लोग अपना इनिशिएटिव नहीं दिखाते थे। जब सबको अपने अपने खेत मिल गए तो सब ज़्यादा मेहनत करें कि भाई हमारा प्रोड्यूस ज़्यादा हो, प्रोड्यूस ज़्यादा होगा तो बिकेगा अच्छे दामों पे, अच्छे दामों पे बिकेगा तो हमें प्रॉफिट होगा। तो अब सब बढ़िया तरीके से काम कर रहे थे तो प्रोडक्शन बढ़ता है, साथ ही के साथ में रूरल इनकम बढ़ जाती है। अब लोगों को सिर्फ बेसिक नेसेसिटीज़ ही नहीं मिल रही थी, प्रॉफिट भी मिल रहा था, तो उनकी इनकम बढ़ जाती है। High personal savings in rural economy led to exponential growth in rural industry. अब जब गांव के लोगों पे इनकम आ गई तो उन्होंने रूरल इंडस्ट्रीज़ लगानी शुरू कर दी, ठीक है। तो इस वजह से चाइना को काफ़ी मदद मिलती है। Chinese economy included both industry and agriculture grew at a faster rate. China की इकोनॉमी में जो उनकी इंडस्ट्री थी वो भी अच्छे से बढ़ने लगती है, जो उनका एग्रीकल्चर सेक्टर था ओपन डोर पॉलिसी के बाद वो भी अच्छे से बढ़ना शुरू हो जाता है। सेकेंडली, जो इन्होंने स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाए थे, बाहर के देश की कंट्रीज़ को इन्वाइट करा था हमारे यहाँ आके अपनी एम एन सीज लगाओ, तो इससे इनका फॉरेन ट्रेड भी बहुत बढ़ा, इन्हें बहुत फ़ायदा मिला। China become the most important destination for foreign direct investment. हर एक कंट्री सोचती थी कहीं एम एन सी लगानी है अपनी, कहीं अपनी फैक्ट्री लगानी है, तो वो जाके चाइना में लगाते थे क्योंकि चीप लेबर मिलता था, अच्छा खासा उनको एक अच्छा इन्वायरमेंट मिलता था। It has large foreign exchange reserve that now allow it to make a big investment in other countries. और जब इन्होंने एम एन सी अलाउ करी अपनी कंट्री के अंदर, फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स अलाउ करी अपनी कंट्री के अंदर, तो आया इनके पास भर भर के फॉरेन एक्सचेंज यानी कि डॉलर। जो डॉलर की, जो इनके पास था नहीं, तो इन्होंने भैया इंपोर्ट्स बंद कराए थे। अब इनके पास लार्जेस्ट फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हो गया था गाइस पूरे वर्ल्ड का एक समय पे, क्योंकि इन्होंने इतने सारी बाहर के देश की कंट्रीज़ को कहा हमारे आके इन्वेस्ट करो, हमारे लेबर से काम करो, हमारी जनता से काम करो, और उनसे आप जो है हमें अपना फॉरेन एक्सचेंज में आप हमें पे करोगे, and you can have cheap labour here. और कंट्रीज़ का अपना फ़ायदा होता था, इस चाइना का अपना फ़ायदा हुआ क्योंकि उसे फॉरेन एक्सचेंज मिला। एक समय ऐसा आया कि चाइना पे इतना फॉरेन एक्सचेंज हो गया कि चाइना ने खुद बाकी कंट्रीज़ में जाके इन्वेस्टमेंट शुरू कर दी। चाइना बिल्कुल जैसे अमेरिका ला के इन्वेस्टमेंट करते हैं ना दूसरी कंट्रीज़ में, चाइना पे इतना पैसा आ गया कि चाइना जाके एशियान की कंट्री, जो अभी एशियान ऊपर पड़ा ना, उनकी कंट्रीज़ में जाके अपनी फैक्ट्री, अपनी कंपनीज वगैरह लगाना शुरू कर देता है। 2001 में चाइना वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बन जाता है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा 2001 में जाके बना है और ओपन डोर पॉलिसी कितने पहले लग गई थी, क्योंकि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर बनना मतलब उसकी बातें मानना, और सोवियत यूनियन पहले दिन बन गया था, उसके हिसाब से अपना ट्रेड करना पड़ा, तो ये अक्लमंदी से चले, ठीक है।
तो जब ये
वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बन गए, मतलब कि अब ये पूरे वर्ल्ड के साथ ट्रेड रिलेटेड इशूज़ पे और ज़्यादा इंटीग्रेट हो गए थे। पहले तो अलग चल रहे थे, दरवाजे बंद कर रखे थे अपने घर के, इन्होंने अपने हिसाब से चलते थे। अब जब ये अपना पूरा सेटलमेंट कर लिया, अपना स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन रख दी, उसके बाद ये दुनिया में कदम रखते हैं, ठीक है। शॉर्ट कमिंग्स की अगर हम बात करें ओपन डोर पॉलिसी की क्या क्या कमियां थी, एग्जाम में आएगा ये, तो भाई अच्छे बातें तो बहुत सारी थी, बट सेकेंडली क्या हुआ, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा, जैसे जैसे प्राइवेटाइजेशन करते रहे तो चाइना में अनएम्प्लॉयमेंट बहुत बढ़ गई। 100 मिलियन पीपल लगभग जो थे वो अनएम्प्लॉयड थे। और जो फीमेल एम्प्लॉयमेंट थी वहाँ पे जो है वर्क कंडीशन बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। जो फैक्ट्रियाँ थी जहाँ फीमेल काम करती थी उसकी कंडीशन आप मान लो जो यूरोप में एटीन नाइनटीन सेंचुरी में हुआ करती थी उससे भी बदतर थी।
इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन बहुत शुरू हो गया यहाँ पे, को पता ही है कितनी उन्होंने फैक्ट्री लगाई है, कितना इन्वायरमेंट को नुकसान करते हैं ये, और करप्शन बढ़ना शुरू हो गया इनकी कंट्री के अंदर, और इकोनॉमिक इनइक्वालिटी आ गई, यानी कि रूरल अर्बन रेजिडेंस और जो है कोस्टल एंड इनलैंड प्रोविंसेस, हर जगह इनइक्वालिटी बढ़ गई, यानी कि कुछ लोग अमीर होते गए, गरीब लोग गरीब होते गए।
अब हम
जो है अब चाइना हमें पता चल गया कि स्ट्रॉन्ग तो हो ही गया था, इनफैक्ट जाके दूसरी कंट्रियों में जाके इन्वेस्टमेंट इसने करनी शुरू कर दी थी। तो रीजनली एंड ग्लोबली देखेंगे चाइना को हम एक सुपर आ, मतलब एक नई सेंटर ऑफ पावर क्यों कह रहे हैं कि हाँ भाई चाइना एक ताकतवर कंट्री है, ऐसा हम क्यों कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले चाइना को हम ताकतवर इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसकी इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग है। नेक्स्ट, जब से चाइना वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट बना है तो चाइना हमेशा जो है दूस अपनी ट्रेड रिलेटेड इशूज़ में अपनी बात मनवा सकता है।
नेक्स्ट
क्यों? क्योंकि चाइना का ट्रेड काफ़ी अच्छा खासा है, इसकी इकोनॉमी काफ़ी ग्रो हो रही है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ठीक है।
तो इसीलिए
क्योंकि ये इकोनॉमिकली इतना ज़्यादा ग्रो कर रहा था, ट्रेड इतना बढ़ा था चाइना का, इसलिए जो इसके जापान के साथ इशू चल रहे थे, यूएसए के साथ, एशियान के साथ, रशिया के साथ, वो सब इकोनॉमी की वजह से ना, यानी कि क्योंकि तो इनके चाइनीज़ प्रोडक्ट तो हर जगह जा रहे थे, ठीक है, इतना ज़्यादा इनके यहाँ पे एमएनसी लग गई थी, हर कंट्रीज़ की आके इन्वेस्टमेंट हो गई थी, तो पुराने इश्यूज़ को लोगों को भुलाना पड़ा because of China की इकोनॉमिक पावर को देखे।
अब हम चाइना ठीक है।
तो पढ़ेंगे और तो चाइना कहता है कि वो ताइवान के साथ अपने इश्यूज़ जो चल रहे हैं उसको रिजॉल्व करेगा, ठीक है, उसको अपनी इकोनॉमी में इंटीग्रेट करेगा। फियर ऑफ चाइनीज़ राइज इसलिए भी है, हम कहते हैं चाइना बहुत बढ़ जाएगा, बहुत ताकतवर बन जाएगा, क्योंकि चाइना एशियन इकोनॉमीज़ को जाके जो है हेल्प करे, एशियन की कंट्रीज़ को जाके वहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है, उन्हें हेल्प कर रहा है। ऐसा ही तो यूएसए करता है, कोई कंट्रीज मुसीबत में जाके हेल्प करो, फिर जो है उनको ही लूट लो हेल्प करने के बाद। यही तरीके के टैंट्रम्स होते हैं यूएसए के, सेम जो है चाइना करना शुरू कर देता है, ठीक है। It's more outward looking investment in Latin America and Africa also. अब भाई चाइना ने मदद करनी शुरू कर दी है लैटिन अमेरिका कंट्रीज़ की भी और अफ्रीका की भी, जो ये दिखा रहा है कि हाँ ये ग्लोबल प्लेयर अब बन चुका है। जैसे यूएसए गया अफ्रीका में तेल के कंट्रीज़ में, वहाँ जाके उनकी मदद करता है और उनका ऑयल ले लेता है, ऐसी चीज़ें यूएसए ने करी है। अब चाइना भी ऐसी ही कर रहा है कि वहाँ जाके इन्वेस्टमेंट कर रहा है लैटिन अमेरिका की कंट्रीज़ में, अफ्रीका की, और जो है उनके साथ जो है इन्वेस्टमेंट कर रहा है वहाँ जाके, तो ये ग्लोबल प्लेयर की तरह इमर्ज हो रहा है चाइना, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे इंडिया और चाइना के रिलेशनशिप्स के बारे में। सेकेंड चैप्टर जो है आपका, जो सेकेंड बुक है उसमें आप ज़्यादा डिटेल में पढ़ोगे इसके बारे में। तो इंडिया और चाइना दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट पावर्स रहे हैं हमारे एशिया के, एंड हम नेबर्स हैं, ठीक है। इंडिया और चाइना के जो हमारा जो है जब तक कॉलोनियलिज्म चल रहा था उससे पहले तक इतने अच्छे खासे टर्म्स नहीं थे, यानी कि हमारे इतने नेबर्स तो थे बट इतनी बातचीत नहीं थी, ठीक है। बट आफ्टर द इंडिपेंडेंस जब कॉलोनियलिज्म ख़त्म हुआ इंडिया में से, उसके बाद हमारे रिलेशनशिप स्टार्ट होते हैं, और जब स्टार्ट होते हैं रिलेशन चाइना और हमारे तो काफ़ी अच्छे नोट पे होता है।
चाइना हमारा शुरुआत में काफ़ी अच्छा फ्रेंड बनता है, इंडिया में स्लोगन बहुत फेमस होता है, हिंदी चीनी भाई भाई, और जो है काफ़ी शॉर्ट पीरियड के लिए चाइना हमारा एक अच्छा दोस्त रहता है, ठीक है। बट चाइना है धोखेबाज इंसान, ठीक है। तो जो है चाइना जब हमारा अच्छा दोस्त होता है तो उसी समय पे चाइना हमारे साथ मिलिट्री डिस्प्यूट में इंगेज हो जाता है और उसके बाद से हम लोगों के जो रिलेशनशिप्स है वो जो है बिल्कुल ही ख़राब होने शुरू हो जाते हैं, ठीक है।
ठीक है तो वो तो अब हम
क्या इश्यूज थे जिनकी वजह से चाइना और हमारे रिलेशनशिप बिगड़े? सबसे पहले जैसे ही चाइना ने तिब्बत को जो है ऑक्यूपाई कर लिया था तो उसके बाद जो है चाइना और हमारा एक इशू उसके ऊपर स्टार्ट हो गया था, जो आप बुक तो में और अच्छे से पढ़ोगे। फाइनली जो चाइना ने हमारा इंडिया के जो बॉर्डर है उसके ऊपर क्लेम करा था अरुणाचल प्रदेश में और आकाशी चन रीजन ऑफ लद्दाख में, तो उसकी वजह से चाइना और हमारे रिलेशनशिप ख़राब हुए। जब चाइना ने 1962 में अटैक करा हमारे ऊपर, उससे हमारे रिलेशनशिप ख़राब हुए। इनफैक्ट चाइना इंडिया का वॉर भी हो गया था। चाइना कई बार पाकिस्तान की मदद करने पहुंच जाता है, जब पाकिस्तान और हमारी प्रॉब्लम चल रही होती है तो जाके पाकिस्तान का की मदद करते हैं सो that हमें नुकसान हो। तो इस वजह से चाइना और हमारे रिलेशन जो है वो बिल्कुल ख़राब हो गए। और ये जो ये हमारा बॉर्डर डिस्प्यूट है अकासी चिन और अरुणाचल प्रदेश पे, जहाँ चाइना हमारे पे हमला करने आ गया था, उसके बाद तो हमारे रिलेशनशिप बहुत ही ख़राब हो गए और चाइना और इंडिया का वॉर हुआ। उस वॉर में इंडिया हार गई थी और जो है इसका हमारे पे बहुत ही बुरा इफेक्ट पड़ा था। यही बता रखा है the conflict of 1962 in which India suffered military reverse had a long term implication for India China relation. उस वॉर के बाद चाइना और हमारे रिलेशनशिप बहुत ही ख़राब हो गए थे, हमारा मतलब बिल्कुल कोई बातचीत ही नहीं रही थी और वो जो है रिलेशन कुछ ठीक होने शुरू होते हैं 1970s के भी बाद में।
ओके तो
1976 चाइना और हमारे रिलेशनशिप्स कुछ ठीक होने शुरू होते हैं 1970s के लेट 1970s में, और क्योंकि वहाँ तब चाइना की भी पॉलिसीज़ चेंज हो रही थी, चाइना के लीडरशिप में चेंज हो रहा था और तब हम लोगों ने बातचीत करनी शुरू करी थी बॉर्डर डिस्प्यूट्स को एंड करने के लिए 1981 से। अब कोल्ड वॉर जब ख़त्म हो जाता है उसके बाद इंडिया और चाइना का रिलेशनशिप भी बदल जाता है। The relationship now become more strategic as well as economic. अब हमने इकोनॉमिक जो है एक दूसरे से फ्रेंडशिप, अब हमने इकोनॉमिकली एक दूसरे से डील करना जो है वो स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम Indian China relation after cold war. Cold war मतलब 1991 के बाद से। तो since the end of the cold war हमारा रिलेशन काफ़ी चेंज हुआ है, रिलेशन स्ट्रेटेजिक और इकोनॉमिक बन जाता है। राजीव गांधी जी चाइना विजिट करते हैं 1988 में, सो that हमारा रिलेशनशिप इंप्रूव हो पाए। उसके बाद से दोनों ही गवर्नमेंट हमारी जो है एक दूसरे से कोशिश करती है पीस और ट्रैंक्विलिटी बॉर्डर पे लाने के लिए कि बॉर्डर पे जो है जो है वॉर टाइप सिचुएशन ना बने, पीस और ट्रैंक्विलिटी आए, ठीक है। हम लोगों ने बहुत सारे एग्रीमेंट भी साइन करे चाइना के साथ में, कल्चरल एक्सचेंजेस के लिए, साइंस टेक्नोलॉजी पे कॉपरेशन करने के लिए, और open 4 border post for trade, ठीक है। ट्रेड के लिए हमने अपने जो है बॉर्डर्स जो है वहाँ पे ओपन करे सो that China और इंडिया जो है आपस में ट्रेड कर पाए।
और हमारा
बेसिकली रिलेशनशिप ठीक क्यों हुआ था? ट्रेड की वजह से।
चाइना और इंडिया का ट्रेड काफ़ी ग्रो हो रहा है, 30% पर ईयर सिंस 1999, यानी कि हर ईयर चाइना और हमारा ट्रेड 30% बढ़ता रहता है।
ठीक है।
बायलेटरल ट्रेड अगर बिटवीन इंडिया एंड चाइना हम देखें तो वो 338 मिलियन जो 1992 था उससे बढ़कर 2017 में डॉलर 84 बिलियन हो चुका है। तो इतना ट्रेड करते हैं हम चाइना से। मोर रिसेंटली हमारी दोनों कंट्रीज़ ने एक दूसरे को कॉपरेट करने का जो है कहा है, जैसे कि फॉरेन वर्ल्ड से, जैसे कि जब बिडिंग होती है ऑयल के ऊपर, एनर्जी के ऊपर, तो जब दोनों इकट्ठे मिलके अगर रहेंगे तो उसका फ़ायदा हम लोगों को ही होगा। At global level both countries have adopted similar economic policy. हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी चाइना की मिलती जुलती है ग्लोबल लेवल पे, और हम दोनों ही वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर है। अभी अगर हम बात करें न्यूक्लियर टेस्ट को लेकर, तो इंडिया में न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था 1998 पे, और वो हमने इसलिए ही करा था क्योंकि जो है चाइना से हमें थ्रेट था और वहाँ पे न्यूक्लियर वेपन होगा तो then you know nuclear weapon होना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है।
चाइना
Military relation with Bangladesh and Myanmar were viewed as hostile to Indian interest in South Asia. जैसे कि बांग्लादेश की जाके मदद करेगा, म्यांमार की कर रहा है कहीं ना कहीं, जिससे हमें नुकसान पहुँचे। ऑल दो बाउंड्री इशूज़ तो हमारे अभी भी हैं बीच में, बट हमारे कंट्रीज़ के बीच में डिप्लोमेटिक विजिट बढ़ी है, हमारे लीडर्स वहाँ जा रहे हैं, उनके लीडर्स यहाँ आ रहे हैं, ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन बढ़ी है, बसेस चल गई हैं, और जो है आना जाना आसान हो गया चाइना और इंडिया के बीच में। कुछ हमारे रिलेशनशिप्स अच्छे हो रहे हैं।
कुछ अब
रीज़न और है जिसकी वजह से चाइना और हमारे रिलेशन फिर से ख़राब हो रहे हैं, वो ये है, यहाँ पे आपको बता रखा है बॉर्डर डिस्प्यूट जो चल रहा है हमारा चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में, उसकी वजह से रिलेशनशिप ख़राब है। और सेकेंडली जब हमने यूएन में मूव करा था अपना टू काउंटर टेररिज्म पाकिस्तान के अगेंस्ट, तो उसमें पाकिस्तान का साथ देने पहुंच गया था चाइना, क्योंकि चाइना का यही काम है, जहाँ पे भी इंडिया को जो है प्रॉब्लम क्रिएट करनी हो तो चाइना जाके करने की कोशिश करता है। चाइना और हमारे रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग कहाँ है? ट्रेड में, क्योंकि चाइना और हम दोनों ही एक राइजिंग इकोनॉमीज़ है और हमारे ट्रेड काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो यही आपको चाइना के बारे में पढ़ना था। चाइना में सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम में आएगा आपका चाइना का economic model, open door policy, और इसको आपको याद रखना है। इंडिया चाइना का रिलेशनशिप बुक 2 में से ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम अपनी नेक्स्ट पावर जो है जापान, ठीक है। तो जापान के लिए आपको बता रखा है, इन ब्रांड्स का नाम आपने सुना होगा, Sony, Panasonic, Canon, Suzuki, Honda, Toyota, ये सब कौन से हैं? ये सब जापानीज ब्रांड है। तो आप समझ जाओ जापान की इकोनॉमी कितनी अच्छी होगी जब ये सब ब्रांड हमें आपस में ही अगर घूम के देख लोगे तो शायद घर में सोनी का टीवी हो, पैनासोनिक का हो, सुजुकी, होंडा गाड़ी हो, स्कूटी हो आपके पास इसकी, तो आप इसकी इन्फ्लुएंस हमारी मार्केट्स पर देख सकते हो। जापान के पास खुद की नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ही ज़्यादा कम है, खाने पीने की भी चीज़ें नहीं है, एग्रीकल्चर भी साउंड नहीं है, सब कुछ ज़्यादातर इम्पोर्ट कराता है जापान, फिर भी ये इतना ज़्यादा पावरफुल हो रहा है। ये एक ऐसी कंट्री है जिसने पहली कंट्री और आखिरी कंट्री जिसने जो है आप कहो कि न्यूक्लियर वेपन का अटैक भी सहा है और जो है तब भी ये इतना डेवलप कर रहा है। जापान जो है गाइस मेंबर बन जाता है organisation for economic cooperation and development का 1964 में। 2017 में ये थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गया था और ये जी सेवन का मेंबर है। एक ऐसी एशियन कंट्री है ये जो जी सेवन का मेंबर बनी है। इलेवेंथ लार्जेस्ट पॉपुलेशन है इसकी वर्ल्ड में। और ये मैंने आपको बताया दिया, it is the only nation जिसके ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब गिरा है।
सेकेंड लार्जेस्ट कॉन्ट्रीब्यूटर है यूएन के बजट का। तो यूएन जो चलती है उसके बजट जो उसको जाना होता है, जो उसको फंड जाने होते हैं, पहले नंबर पे यूएसए का, सेकंड नंबर पे जापान का, तो इसकी डोमिनेंस आप अपने आप समझ सकते हो। And almost ten percent of the total है ये। जापान जो है उसका सिक्योरिटी अलायंस है विद यूएस सिंस 1951, 1951 से जापान और यूएसए का सिक्योरिटी अलायंस है। जापान के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 9 के according the Japanese people will forever renounce war as a sovereign right of the nation and threat और use of force as a means of settling international dispute. ठीक है, तो ये कभी भी वॉर नहीं करेंगे, डिस्प्यूट नहीं करेंगे, डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए वॉर में नहीं जाएंगे। ये इनका कॉन्स्टिट्यूशन का जो है पर्टिकुलर इन्होंने मेंशन कर रखा है। Although Japan's military expenditure is only 1% of a GDP, तो ये लोग जब वॉर पे नहीं जाएंगे तो इनका जो मिलिट्री पे एक्सपेंडिचर है सिर्फ 1% है इनके जीडीपी का, फिर भी इनकी जो मिलिट्री है वो seventh largest in the world है। तो अपने आप आप समझ जाओ that they are very powerful. Keeping in mind all this, do you think Japan can effectively function as an alternative centre of power? तो क्या आप कह सकते हो कि जापान भी एक बहुत ताकतवर कंट्री है? तो हमारा आंसर होगा येस में। ठीक है, चलो अब हमारी नेक्स्ट पावर आएगी साउथ कोरिया। ओके, तो जो कोरियन पेनिनसुला था वो South Korea and North Korea में जो है डिवाइड हो गया था at the end of second world war. Second world war के बाद साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया अलग हो गया था। जो कोरियन वॉर हुआ था 1950 एंड 53 में, और कोल्ड वॉर के बाद इससे जो साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया की जो राइवलरी थी वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। Both Koreas finally became the member of UN. UN का ये मेंबर बनती है 17 सितंबर 1991 को। तो ये आपको याद रखना है कि साउथ कोरिया यूएन का मेंबर कब बनती है, एंड इनफैक्ट नॉर्थ कोरिया भी तभी बनी थी। ठीक है, मीनवाइल साउथ कोरिया एक as a emerging centre of power बन रहा है। साउथ कोरिया काफ़ी एक अच्छी पावरफुल कंट्री बन रहा है हमारे वर्ल्ड में। 1960s एंड 1980s से इसकी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही है एंड इसकी इकोनॉमी की ग्रो करने को ही बोला जाता है miracle on the Han river. Han river इतने अच्छे से इनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ तो उसको बोला जाता है मिरेकल ऑन हान रिवर।
ये जो इनका
ये बोर्ड एग्जाम में आ सकता है question, describe what is miracle on Han river. तो जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ था साउथ कोरिया में उसे कहा जाता है। ठीक है, signalling the all round development, क्योंकि यहाँ साउथ कोरिया में ऑलराउंड डेवलपमेंट करा गया था। ठीक है, साउथ कोरिया भी OECD का मेंबर बन गया था जैसे जापान बना था 1996 में। 2017 में साउथ कोरिया की economy eleventh largest in the world थी और इनका मिलिट्री एक्सपेंडिचर टेंथ लार्जेस्ट है पूरे वर्ल्ड में। ठीक है, आगे पढ़े हम, according to human development report जो है 2016 की, साउथ कोरिया की रैंक 18 है। बहुत सारे ऐसे रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स है जिस पे जो है इनकी रैंक इतनी अच्छी है। सक्सेसफुल लैंड रिफॉर्म्स, इनके लैंड रिफॉर्म्स का अच्छे अच्छे लेकर आए गए। रूरल डेवलपमेंट है, गाँव में भी काफ़ी तरक्की है। ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट है, यानी कि यहाँ पे लोगों के पास जॉब्स हैं, लोगों के पास अच्छी इनकम है, तो इनकम अच्छी होगी तो ह्यूमन जो है अपनी एजुकेशन पे अच्छा खर्चा कर पाएगा, अपने हेल्थ पे अच्छा खर्चा कर पाएगा। ठीक है, और रैपिड इक्विटेबल इकोनॉमिक ग्रोथ है। इक्विटेबल इकोनॉमिक ग्रोथ मतलब कि अमीरी गरीबी का फ़र्क ज़्यादा नहीं होगा, बहुत ज़्यादा नहीं है कि ऐसे बहुत अमीर अमीर होते रहे गरीब गरीब होते रहे, नहीं, इक्विटेबल इकोनॉमिक ग्रोथ है इनकी। अदर फैक्टर जिसकी वजह से ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं वो है इनका Public infrastructure development, government infrastructure अच्छा बना रही है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन बहुत अच्छे हैं और गवर्नेंस काफ़ी अच्छी चल रही है। जो साउथ कोरियन ब्रांड्स हैं जैसे कि सैमसंग, एल जी, ह्युंडई, ये भी काफ़ी अच्छे रिनॉन्ड इंडियन हैं मार्केट्स में और बाकी देशों में भी है, तो इनका बाकी देशों की मार्केट पे काफ़ी अच्छा होल्ड है। Numerous agreements between India and South Korea signify their growing commercial and cultural ties. तो इंडिया और हाँ, साउथ कोरिया के भी काफ़ी अच्छे खासे टर्म्स है, कमर्शियली भी अगर हम देखें, ट्रेड रिलेटेड भी देखें और कल्चरली भी। और जो है यहाँ पे विद this ये आपका चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाता है। I hope chapter आपको बहुत ही आसान लगा होगा। क्या पढ़ा हमने? हमने बस पढ़ा ईयू पावरफुल क्यों है, उसकी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ पढ़ी, पॉलिटिकल पॉलिसीज़ पढ़ी, फिर एशियन पढ़ा, चाइना पढ़ा and finally Japan and Seoul, South Korea. ठीक है, तो इससे आपका ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाता है। कोई क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। इसके ये प्रॉपर नोट्स मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे आपको मिल जाएंगे। बाकी चैप्टर्स पढ़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर सकते हो। और मैं अपने चैनल पे political science ही नहीं, history, geography, sociology, psychology, economics, physical education, English भी पढ़ाती हूँ, तो वो भी आप जाके पढ़ सकते हो। तो मैं चलती हूँ, bye, take care and best of.